हेलो बच्चों, मेरा नाम Pawan Kumar Gupta, team physics CLC Sikar. कैसे बेटा आप लोग? तो उम्मीद करता हूँ आपका आज का टेस्ट भी काफ़ी अच्छा गया होगा। आज अपना जो टॉपिक कवर था टेस्ट में वो था वर्क पावर एनर्जी और सर्कुलर मोशन। तो ये अपना जो DCM, अ, DTS10- 48 टेस्ट की पूरी सीरीज है, जिसमें आपका ये फिजिक्स का यहाँ पर टेस्ट था वर्क पावर एनर्जी और सर्कुलर का। तो शुरुआत करते हैं बच्चों आज के डिस्कशन की। सबसे पहले अपना जो पहला क्वेश्चन गिवन है वो है body of mass 1 kg is thrown vertically upward with a velocity 20. It momentarily comes to rest after attaining a height of 18 meter. How much energy is lost due to air friction? तो सिंपल एनर्जी कंजर्वेशन का कंसेप्ट लगाते हैं बच्चों। यहाँ पर देखो एक ऑब्जेक्ट को हमने ऊपर फेंका है, है ना, ये ऑब्जेक्ट है, ऊपर कितनी स्पीड से फेंका हमने, हमने इसको ऊपर फेंका है 20 की स्पीड से, ओके। और इसका मास कितना गिवन है, मास गिवन है इसका 1 केजी। फिर ये बोल रहे हैं कि 18 मीटर हाइट पे आने के बाद इसने ये टोटल 18 मीटर हाइट तक गया। 18 मीटर हाइट तक जाने के बाद ये बोल रहे हैं कि ये रेस्ट पे आ चुका है, मतलब इसकी फाइनल टोटल स्पीड कितनी हो चुकी है, v हो चुका है 0। तो इसका मतलब जो शुरुआत में काइनेटिक एनर्जी थी वो उसका कुछ हिस्सा किसमें कन्वर्ट हुआ होगा, पोटेंशियल में। लेकिन क्या सारा कन्वर्ट हुआ? यहां पर हम इसकी पोटेंशियल एनर्जी की फाइनल वैल्यू देखें तो पोटेंशियल एनर्जी की फाइनल वैल्यू आएगी मेरे पास एम, जी की वैल्यू 10 और एच हो जाएगा 18, तो ये आएगा 180 जूल। इसकी इनिशियल काइनेटिक एनर्जी कितनी थी? तो इसकी इनिशियल काइनेटिक एनर्जी थी half M V square. Half M कितना है मेरे पास 1 और वी कितना है बेटा 20 का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा 200। देखो 200 जूल एनर्जी हमने दी, पूरी कन्वर्ट नहीं हुई पोटेंशियल में, इसका मतलब जो ये डिफरेंस आ रहा, अब इसमें देखो डिफरेंस कितना आया, इसका मतलब काइनेटिक एनर्जी जो इनिशियल थी उसका कुछ हिस्सा तो कन्वर्ट हुआ होगा पोटेंशियल एनर्जी में, और बाकी कुछ हिस्सा जो है वो किसमें कन्वर्ट हो गया होगा, हीट की वजह से, एयर फ्रिक्शन की वजह से हीट में कन्वर्ट हो गया होगा। तो यहाँ पर ये जो डिफरेंस आ रहा है इन दोनों का, वो 200 था, 180 तो पोटेंशियल में गया, तो 200 में से 180 किधर चला गया, इधर पोटेंशियल में। बचा कितना बेटा, ये 20 जूल बचना चाहिए। इसका मतलब मेरे पास जो ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन 20 जूल। तो ये सिंपल सा एनर्जी कंजर्वेशन का कंसेप्ट था। उम्मीद करता हूं आप लोगों ने इस क्वेश्चन को सही किया होगा। नेक्स्ट आते हैं हम सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन में आपको बोला है block of mass 5 kg is resting on a smooth surface, at what angle a force of 20 newton be acted on the body so that it will acquire energy after moving 4 meter. अब देखो यहां पर हमें वर्क एनर्जी थ्योरम अगर अप्लाई करें तो वर्क एनर्जी थ्योरम क्या कहती है? ये कहती है कि work done by all equals to delta K, यही होगा। अब यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट है, उसके ऊपर आप कोई फोर्स लगा रहे हो किसी एंगल पे, और ऑब्जेक्ट जो है वो डिस्प्लेसमेंट कितना कवर कर रहा है, 4 मीटर। फोर्स कितना दिया हुआ आपको, 20 न्यूटन, और ये एंगल पूछा है। तो यहाँ पर जो फोर्स का वर्क होगा, देखो और कौन-कौन से इस पे फोर्स लग रहे होंगे, इस पे लग रहा होगा mg, इस पे लग रहा होगा नॉर्मल, ठीक है। अब यहाँ पर आपको स्मूथ सरफेस दिया है तो फ्रिक्शन तो नहीं लगाना है। अब जो डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन है उससे नॉर्मल और mg का तो एंगल कितना है, 90। तो यहाँ पर work done by normal plus work done by gravity plus work done by force equals to delta K. Normal का वर्क जीरो आएगा, ग्रेविटी का वर्क जीरो आएगा, और इसका वर्क कितना आ जाएगा, F into S into cos theta is K final. K final कितना बेटा, 40 जूल। तो यहां लिख दो K final minus K initial. अब यहां फोर्स की वैल्यू है 20, डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू कितना है 4, तो ये 4 आ जाएगा। Cos theta K final 40 initial 0, तो इससे कॉस थीटा कितना आएगा बेटा, ये आ जाएगा 40 बाई 80, मतलब कि 1 by two. Cos theta 1 by two कब होता है, जब थीटा की वैल्यू कितनी हो, 60 डिग्री। तो your answer will be 60 degree, third option correct. तो यहां पर सिंपल सा वर्क एनर्जी थ्योरम का आपको कंसेप्ट यूज करना था। ओके बच्चों, अगला आता है अपने पास थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन में आपको उसी कंसेप्ट पे एक और क्वेश्चन गिवन है कि 10 मीटर मूव करने के बाद 5 न्यूटन का फोर्स है, 25 जूल वर्क होता है, ठीक है। तो कितने एंगल पे फोर्स लगाना पड़ता है, सेम कंसेप्ट लगेगा वापस यहाँ पर। ये ऑब्जेक्ट पे फोर्स आपने लगाया, ऑब्जेक्ट इतना कवर कर रहा है डिस्टेंस, थीटा एंगल ये है, इधर से mg लगेगा, इधर से नॉर्मल लगेगा, इन दोनों का तो फोर्स क्या हो जाएगा, वर्क क्या हो जाएगा, जीरो, नॉर्मल और mg का। तो यहाँ पर वर्क नेट जो आएगा वो आएगा एफ एस कॉस थीटा। कितना वर्क नेट करना है, 25 जूल, तो 25। फोर्स कितना हो जाएगा इस केस में, फोर्स हो जाएगा मेरे पास 5 न्यूटन, डिस्प्लेसमेंट दिया हुआ है 10 और कॉस थीटा इतना, तो वापस थीटा कितना आ जाएगा बेटा, 60 डिग्री। कॉस थीटा हाफ आ रहा है ना, तो थीटा आ जाएगा 60। तो ये अपना थर्ड ऑप्शन यहाँ करेक्ट होगा। तो ये दो और तीसरा क्वेश्चन एक ही कंसेप्ट पे थे। अगले पे आते हैं। फोर्थ में आपको दिया हुआ है a body 10 kg at rest is acted upon simultaneously by two force 4 and 3 at right angle to each other. The kinetic energy of body at the end of 10 second is. यहाँ पर बच्चों देखो आपको दो फोर्स दिए गए हैं, कितने फोर्स वैल्यू के हैं, 4 और 3 के। तो अपन ने दो फोर्स लगा दिए 3 न्यूटन और 4 न्यूटन के, तो इसका इफेक्टिव नेट फोर्स कितना आ जाएगा, एफ नेट आएगा three square plus four square, perpendicular force है ना इसलिए फाइव। फिर ये बोल रहे हैं दस सेकेंड बाद इसकी काइनेटिक एनर्जी बताओ, तो फोर्स से मैं क्या करूंगा, एक्सेलरेशन निकाल लूंगा, तो एक्सेलरेशन आ जाएगा हाफ ए, सॉरी यहां पर मेरे पास एक्सेलरेशन कितना आ जाएगा एफ बाई एम, ये हो जाएगा फाइव बाई मास कितना है टेन, यानी कि हाफ एक्सेलरेशन आ जाएगा। दस सेकेंड बाद इसकी डिस्टेंस कितनी आएगी, तो डिस्प्लेसमेंट आ जाएगा हाफ ए टी स्क्वायर, ये आ जाएगा डिस्प्लेसमेंट। तो ये कितना आ जाएगा बेटा हंड्रेड बाई ट्वेंटी, ये ट्वेंटी फाइव आ जाएगा डिस्प्लेसमेंट। अब इसमें देखो डिस्प्लेसमेंट जो है वो हमेशा एक्सेलरेशन की डायरेक्शन में होगा, क्योंकि इनिशियली ब्लॉक रेस्ट पे था, है ना। तो ये बेसिकली मैंने कौन सी इक्वेशन काम में ली, U T plus half A T square, है ना। तो यहाँ पर यू तो जीरो है, हाफ ए की जगह हाफ डाल दिया और इधर मैंने डाल दिया टी स्क्वायर, ठीक है। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये अपना ट्वेंटी फाइव आ रहा है। अब ये बोल रहे हैं काइनेटिक एनर्जी बताना है, काइनेटिक एनर्जी उतनी ही होगी जितना वर्क डन होगा, तो वर्क एनर्जी थ्योरम काम में ले लेते हैं, work net equals to delta K. अब यहाँ पर नेट वर्क के नाम पे केवल एक ही नेट फोर्स का वर्क आ जाएगा, तो ये नेट वर्क का वर्क, नेट फोर्स का वर्क कितना आ जाएगा, F into displacement K final minus K initial. अब एफ फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच का एंगल कितना है, देखो जिधर नेट फोर्स है उधर ही तरफ डिस्प्लेसमेंट आ रहा है, तो डिस्प्लेसमेंट भी इधर जाएगा, नेट फोर्स भी इधर जा रहा है, तो ये आ जाएगा मेरे पास नेट फोर्स फाइव, डिस्प्लेसमेंट है ट्वेंटी फाइव, और दोनों के बीच का एंगल कितना आएगा बेटा cos zero, this is K final. तो के फाइनल कितना हो जाएगा आपके पास वन ट्वेंटी फाइव जूल। ओके, तो ये आपका फोर्थ ऑप्शन यहाँ करेक्ट होगा। ओके बच्चों, तो ये फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो गया, नोट करें यहाँ तक। अगला आता है अपने पास फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन में देखो kinetic energy acquired by body of mass m travelling some distance s starting from rest under the action of constant force. देखो एक कांस्टेंट फोर्स हमने लगाया, तो कांस्टेंट फोर्स अगर इसमें लगाएंगे, ये एफ आपने लगा दिया, ठीक है, और ये इसका मास, तो इसका एक्सेलरेशन भी तो कांस्टेंट होगा, तो एक्सेलरेशन कितना आएगा बेटा F by M, directly proportional to. अब इसमें क्या पूछा है कि काइनेटिक एनर्जी जो बॉडी एक्वायर करेगी वो किस तरह से डिपेंड करेगी, डिस्टेंस हमें गिवन पैरामीटर है कि डिस्टेंस मतलब कि देखो कांस्टेंट फोर्स अगर लग रहा है तो एक्सेलरेशन कांस्टेंट, मतलब वो एक ही डायरेक्शन में जाएगा, तो चाहे डिस्टेंस बोले या डिस्प्लेसमेंट बोले एक ही बात है। तो अब इस केस में डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा, हाफ ए टी स्क्वायर, क्योंकि इनिशियली रेस्ट में था ना, यू तो जीरो था इसका, तो डिस्प्लेसमेंट आ जाएगा इस तरह से। अब आपको क्या पूछा बेटा इसमें, काइनेटिक एनर्जी। तो काइनेटिक एनर्जी जो फाइनल आएगी वो आएगी वर्क नेट के इक्वल। वर्क एनर्जी थ्योरम यही कहती है ना, क्योंकि initial kinetic energy U zero होने से इनिशियल काइनेटिक एनर्जी कितनी है बेटा, जीरो। तो अब यहाँ पर वर्क नेट कितना हो जाएगा मेरे पास, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। अब यहाँ पर फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट जो है, अब इसमें डिस्प्लेसमेंट जो है ना आपको एस एक गिवन पैरामीटर है, तो सिंपल सा यहाँ पर एफ इंटू एस। अब एफ भी कांस्टेंट एस भी कांस्टेंट, एस को टाइम के फॉर्म में नहीं लिखना है आपको, डिस्प्लेसमेंट एस एक गिवन पैरामीटर है तो उसको टाइम में कन्वर्ट नहीं करना है। अब देखो क्या इसमें कहीं भी मास आ रहा है क्या, नहीं, सिंपल ये तो बस इतने हो गया अपना। तो इस केस में कहीं भी मास नहीं आ रहा है, इसका मतलब मास पे डिपेंडेंसी नहीं है। मास पे डिपेंडेंसी नहीं है तो इसका मतलब ये चीज जो है वो does not depend on mass. तो इसका मतलब अपनी एम की पावर कितनी आएगी, जीरो। जिस चीज पे डिपेंडेंसी नहीं होती उसकी पावर आ जाएगी जीरो। ओके बेटा, चलो आगे बढ़ते हैं। सिक्स्थ में आपको एक रबड़ बैंड, रबड़ बैंड बेसिकली गुलेल होती है ना, ऐसे गुलेल यूं खींच के अपन मारते हैं, वो वाला केस दिया हुआ बस, है ना। तो रबड़ बैंड को अपन एक्स डिस्टेंस मतलब उसकी लेंथ में अपन ने कितना चेंज किया, एक्स का। तो इसमें रिस्टोरिंग फोर्स जो है, मतलब जो, अ, प्रत्यानयन बल जो आता है ना, रिस्टोरिंग फोर्स जैसे स्प्रिंग में आता है, देखो स्प्रिंग का फोर्स, टेंशन, ये सब रिस्टोरिंग फोर्स ही होते हैं, है ना। तो ये सब इलास्टिसिटी की वजह से आते हैं। तो एफ कितना दिया आपको, एक्स। अब देखो परिवर्ती बल दे दिया है ना, आपको वेरिएबल फोर्स दिया हुआ है, तो वेरिएबल फोर्स के केस में वर्क कैसे निकालते हैं, इंटीग्रेशन करके। तो यहाँ पर वर्क डन हो जाएगा F dot D X. Simple सा एक इंटीग्रेशन आपको करना है, A X plus B X square. और देखो इंटीग्रेशन का कई बच्चों को क्या डर होता है कि यार इंटीग्रेशन के क्वेश्चन कैसे करें। मैं कह रहा हूँ ना, एक्स की पावर एन साइन कॉस और खूब से खूब ई की पावर एक्स, इनके अलावा कोई इंटीग्रेशन आपके काम नहीं आएगा। खाली चार फॉर्मूला काम आते हैं, एक्स की पावर एन का, साइन और कॉस का इंटीग्रेशन और ई की पावर एक्स का इंटीग्रेशन, बस इसके अलावा कुछ भी काम नहीं आता आपके NEET लेवल पे, ठीक है। तो मस्त रहो, है ना। अब इसमें आपको लिमिट क्या लगानी, आ, कितना डिस्टेंस अपन ने खींचा था इसको, तो इसमें अपन अगर इसको एल डिस्टेंस पे खींचें, है ना, देखो अगर अपन एक्स डिस्टेंस स्ट्रेच करते हो तो रिस्टोरिंग फोर्स इतना आता है, आपने टोटल कितना खींचा एल तक, तो कितना वर्क डन किया होगा, एफ डॉट डी एक्स से निकाल लेंगे। तो देखो ये हो जाएगा ए एक्स का integration x square by two, है ना, और ये हो जाएगा जीरो से एल, ये हो जाएगा बी एक्स क्यूब का इंटीग्रेशन एक्स स्क्वायर का x cube by three, zero से एल। लिमिट डालोगे बेटा तो ये आ जाएगा A L square by two plus B L cube by three. तो A L square by two plus B L cube by three, ऐसा ऑप्शन मेरा कौन सा आ रहा है बेटा, थर्ड ऑप्शन आ रहा है। तो इजीली अपना ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो रहा है। ओके बच्चों, चलो नोट करो इसको।
सेवंथ क्वेश्चन पे हम आते हैं। सेवंथ क्वेश्चन में आपको एक कंजर्वेटिव फील्ड में पोटेंशियल एनर्जी दी गई है और आपको फोर्स बताना है। तो देखो फोर्स और एनर्जी के बीच में रिलेशन क्या होता है? फोर्स होता है minus of d u by d x i cap minus of d u by d y j cap minus of d u by d z k cap. ये तो बेसिक फॉर्मूला है, मतलब ये माइनस तो फॉर्मूला का माइनस है, ये तो आपको लिखना ही है, ठीक है। अब जब x के रिलेटेड डिफरेंशिएट करते हैं तो आपको y को क्या मानना होता है, कांस्टेंट, और z को भी कांस्टेंट। तो यहां जब मैं x के रिलेटेड डिफरेंशिएट करूंगा तो देखो 20 y और z तो कांस्टेंट है, x का डिफरेंशिएशन क्या आएगा 1 i के। इसी तरह से जब y के रिलेटेड डिफरेंशिएट करूंगा तो x और z को कांस्टेंट मानूंगा, तो 20, uh, y, sorry y के रिलेटिव करना है तो x और z constant है और y का डिफरेंशिएशन 1 j के। अब उसके बाद मुझे जब k cap के रिलेटेड डिफरेंशिएट करना है तो z के रिलेटेड डिफरेंशिएट करना है तो x और y को कांस्टेंट मानो, तो minus twenty x y constant, z की पावर माइनस वन का डिफरेंशिएशन क्या होगा, z की पावर माइनस वन का डिफरेंशिएशन होगा माइनस वन, माइनस वन तो आगे और z की पावर माइनस टू। भाई x की पावर का n का डिफरेंशिएशन जब आप करते हो तो कैसे करते हो बेटा, n x n minus one ऐसे ही करते हो ना। तो यहाँ x की z की पावर कितनी है, ये z की पावर माइनस वन लिख सकते हैं ना, तो माइनस वन आगे पावर को आगे लिखो और पावर में एक पावर और कम कर दो, तो माइनस एक में और कम करोगे तो माइनस टू हो जाएगा। अब देखो बच्चों ये जो माइन ये जो माइनस और माइनस है वो क्या बन जाएगा प्लस। तो फाइनली मेरे पास यहाँ पर जो टर्म बनेगी तीसरी टर्म बनेगी plus twenty x z upon x y upon z square. तो मेरा ये तीसरा, दूसरा ऑप्शन जो है वो यहाँ सही हो जाएगा, है ना। ये इस टर्म को जब आप सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगी plus twenty x y upon z square k cap. तो बाकी दो टर्म तो ये और तीसरी टर्म ये। ओके बच्चों, तो अपना यहाँ सेकेंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जिन लोगों ने ये माइनस नहीं लगाया होगा, है ना, जिन लोगों ने अगर ये माइनस नहीं लगाया होगा तो उनके लिए यहाँ ऑप्शन दिया हुआ है गलती करने वालों के लिए फोर्थ ऑप्शन। तो कई लोगों ने फोर्थ भी टिक करा होगा, है ना। तो चलो ध्यान रखना इस चीजों को। अगला आता है अपना एट्थ क्वेश्चन। एट्थ क्वेश्चन में आपको फोर्स दिया हुआ है, परिवर्ती बल दिया हुआ है और आपको इसमें कार्य बताना है। तो x बराबर जीरो से पांच तक कितना वर्क होगा, सिंपल सा आपको f dot d x use करना है। कितना हो जाएगा, सात माइनस टू एक्स प्लस तीन x square d x. Limit क्या लगाओ बेटा, जीरो से पांच तक मूव करवा रहे हैं तो जीरो से पांच, तो सात इधर x आ जाएगा जीरो से पांच, टू एक्स का integration x square by two, zero से पांच और तीन एक्स क्यूब बाई थ्री है ना, जीरो से पांच। चलो सॉल्व करते हैं। देखो टू देने का मकसद क्या था, ये टू से टू कट गया, कितनी मेहनत कम हो गई, तीन से तीन कट गया। चलो सात इंटू पांच माइनस जीरो, फिर माइनस एक्स स्क्वायर यानी कि पांच का स्क्वायर माइनस जीरो का स्क्वायर, फिर पांच का क्यूब माइनस जीरो का क्यूब, कितना हो गया थर्टी फाइव। तो ये हुआ thirty five minus twenty five plus one twenty five, तो ये आ जाएगा मेरे पास वन थर्टी फाइव जूल। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा मेरा, फोर्थ ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। ओके बेटा, तो फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट बन रहा है, नोट करें यहाँ तक। अगला आता है अपना ninth question. Body of mass M point one K G moving with a velocity of ten metre per second hit the spring fixed at other end. तो ऐसा केस देखो यहाँ दिया गया है, एक स्प्रिंग को अपन ने एक एंड से फिक्स कर दिया और एक ऑब्जेक्ट जो है वो पॉइंट वन के जी का है और कितनी स्पीड से आ रहा है, टेन की स्पीड से आके टक्कर करता है। तो फोर्स कांस्टेंट आपको दिया हुआ है यू, के इक्वल्स टू थाउजेंड न्यूटन पर मीटर, है ना। अब इस केस में जैसे आपको फोर्स कांस्टेंट दिया हुआ है, यहां पर एक टक्कर करने के बाद ये कुछ टाइम बाद रुक जाएगा, रुकेगा इसे एक इंस्टेंट के लिए तो रुकेगा। द कंप्रेशन ऑफ स्प्रिंग, तो जब स्प्रिंग का कंप्रेशन निकालेंगे, देखो मैक्सिमम कंप्रेशन के केस में क्या होता है, कब, जब वो मोमेंटली रेस्ट पे आ चुका है, जब वो एक टाइम के लिए रुक चुका है, उस टाइम कंप्रेशन की बात कर रहे हैं। तो इस केस में मान लिया ये स्प्रिंग जो है वो एक्स डिस्टेंस कंप्रेस हुई होगी और ऑब्जेक्ट फाइनली रुक चुका है। तो इसका मतलब जो ऑब्जेक्ट के पास सारी की सारी काइनेटिक एनर्जी थी वो किसको मिलेगी, स्प्रिंग को मिलेगी। पोटेंशियल में एनर्जी कंजर्व रहेगी ना, क्यों, क्योंकि फ्रिक्शन तो यहाँ पे नहीं है। तो इस केस में सारी की सारी हाफ एम वी स्क्वायर किस में कन्वर्ट हो जाएगी बेटा, हाफ के एक्स स्क्वायर में। आपसे क्या पूछा इन्होंने, एक्स की वैल्यू पूछी, तो देखो इसको इक्वल कर दो आपस में, तो ये टू से टू खत्म, एक्स कितना हो जाएगा एम बाई के वी स्क्वायर, और ये अब यहाँ एम की वैल्यू कितनी है मेरे पास पॉइंट वन, के की वैल्यू थाउजेंड, वी का स्क्वायर टेन का स्क्वायर कर दो, ये आ गया। तो ये कितना आ जाएगा मेरे पास, ये आ जाएगा, ऊपर बचेगा hundred point one ten divide by thousand, तो वन बाई हंड्रेड आ जाएगा रूट के अंदर, यानी कि वन बाई हंड्रेड। तो ये वन बाई हंड्रेड कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा पॉइंट वन। तो पॉइंट वन मीटर का यहां पर क्या आ जाएगा, कंप्रेशन आ जाएगा स्प्रिंग में, मतलब दस सेंटीमीटर का कंप्रेशन आएगा, ठीक है। तो ये नाइन्थ क्वेश्चन का अपना आंसर हो गया सेकंड ऑप्शन। ओके बेटा, नेक्स्ट आते हैं अपन टेंथ क्वेश्चन पे।
टेंथ क्वेश्चन में आपको दिया है potential energy of particle in a force field is this, है ना। वापस पोटेंशियल एनर्जी कंजर्वेटिव फील्ड में आपको दी गई है। तो ए और बी पॉजिटिव कांस्टेंट है, R distance of particle from the centre of field, है ना। तो स्टेबल इक्विलिब्रियम के लिए आपको बताना है। देखो इक्विलिब्रियम यानी कि साम्यावस्था का मतलब क्या होता है, वो अवस्था जहां पर कुल बल जीरो हो, नेट फोर्स जीरो हो। तो net force zero at equilibrium, net force zero होने का मतलब क्या है, F is minus of D U by D R zero होना चाहिए। तो इसका डिफ्रेंसिएशन करके पहले मैं क्या करूं, एफ की वैल्यू निकालूं, तो माइनस साइन तो पहले से ही आ जाएगा, माइनस साइन यहाँ पहले से आ जाएगा। अब डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो यहां पर मैं करूंगा डिफ्रेंसिएशन इस पूरे फंक्शन का, a upon R square minus B upon R, ये डिफ्रेंसिएशन मैं करूंगा। अब यहां पर जैसे ये डिफ्रेंसिएशन करेंगे, देखो माइनस तो चल ही रहा है ना, और इसको जीरो के इक्वल करोगे तो कोई दिक्कत नहीं हो, माइनस वैसे भी जीरो में चला जाएगा। क्या आएगा बेटा, ए आर की पावर माइनस टू का डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाएगा, माइनस टू आगे आर की पावर माइनस थ्री, है ना। फिर ये माइनस अपनी जगह, आर की पावर माइनस वन का डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाएगा, बी एज it is लिख दो पहले तो, आर की पावर माइनस वन का डिफ्रेंसिएशन माइनस वन आगे, आर की पावर एक कम करोगे तो माइनस टू और इसको जीरो के इक्वल कर दो, क्या हो जाएगा बेटा, minus two A upon R cube plus B upon R square zero. फिर इसको आप इधर लिख दो तो B upon R square is two A upon R cube. तो आर स्क्वायर से ये पावर हटा दो तो आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा, आर की वैल्यू आएगी इससे टू ए बाई बी। तो आर की value two A by B, मेरा यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही है बेटा, सेकंड ऑप्शन यहाँ सही है। ओके बच्चों, नोट करें यहाँ तक। अगला आता है अपना इलेवेंथ क्वेश्चन। इलेवेंथ क्वेश्चन में देखो आपको पार्टिकल जो है मूव कर रहा है स्ट्रेट लाइन में विद रिटार्डेशन, मंदन इसमें लग रहा है, प्रोपोर्शनल टू इट्स डिस्प्लेसमेंट। तो काइनेटिक एनर्जी किसी एक्स टाइम के बाद क्या होगी, लॉस कितना होगा काइनेटिक एनर्जी में। देखो जब कोई पार्टिकल मूव कर रहा है, कोई ऑब्जेक्ट अगर मूव कर रहा है तो इसमें रिटार्डेशन लग रहा है, मतलब मोशन के अपोजिट जो है वो इसमें एक्सेलरेशन आ रहा है। इन्होंने बोला है कि जो रिटार्डेशन है वो एक्स डिस्प्लेसमेंट के प्रोपोर्शनल है, है ना। तो अगर वो एक्स डिस्टेंस चलता है तो उस इंस्टेंट पे इसका रिटार्डेशन क्या आ जाएगा, प्रोपोर्शनल टू एक्स। एक माइनस साइन लगेगा, माइनस साइन रिटार्डेशन को शो कर रहा है कि एक्सेलरेशन वेक्टर एक्स वेक्टर के अपोजिट है। एक्सेलरेशन को मैं क्या लिख सकता हूं, v dv by dx। अच्छा, यहाँ प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाने के लिए कांस्टेंट हम यूज कर लेते हैं, उस कांस्टेंट को मैं c बोल देता हूँ, equals to c x minus sign के साथ। तो अब इसको देखो मैं लिखूंगा v dot dv Minus of c x dot d x. दोनों तरफ आप इंटीग्रेट करो तो इधर आ जाएगा u से v, इधर जीरो से x। तो इस केस में ये क्या जाएगा मेरे पास, half sorry v square by two u से v तक, और इधर आ जाएगा c x square by two zero से x तक। तो ये आएगा मेरे पास v square minus u square by two minus c by two x square minus zero square. Okay बच्चों, अब क्या करता हूं मैं, m से मल्टीप्लाई कर देता हूं, तो ये m से मल्टीप्लाई कर दो दोनों तरफ। अब देखो ये क्या हो गया, half m v square minus half m v square, ये तो बेसिकली डेल्टा के ही तो हुआ। डेल्टा के मेरे पास आ रहा है c m by two x square. अब यहाँ पे माइनस साइन तो किस चीज को शो कर रहा है कि जो काइनेटिक एनर्जी वो टाइम के साथ घटेगी, इस बात के लिए तो माइनस साइन आ गया। और यहाँ पर एक्स स्क्वायर की डिपेंडेंसी आ जाएगी, तो इसका मतलब काइनेटिक एनर्जी का जो लॉस है वो एक्स की कितनी पावर पे डिपेंड कर रहा है बेटा, बाकी सब तो कांस्टेंट है ना, c constant, m constant, two constant, तो delta K is directly proportional to x square. तो ये अच्छा क्वेश्चन था, है ना। चलो ये इलेवेंथ क्वेश्चन भी सही हो गया, सेकंड ऑप्शन इसके साथ अपना बन चुका है, फर्स्ट ऑप्शन सॉरी। अगला आता है अपना ट्वेल्थ। ट्वेल्थ में आपको इन्होंने बोला है कि potential energy A minus B x square दी गई है, तो मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स जो है वो बताना है। सिंपल सा यहाँ पर इसका डिफरेंशिएशन करो और आपको फोर्स मिल जाएगा। तो माइनस डिफरेंशिएशन किसका करना है मुझे, A minus B x square, तो ये हो जाएगा मेरे पास माइनस ऑफ ए, एक तो कांस्टेंट है ना उसका differentiation zero, B as it is, और एक्स स्क्वायर का कितना हो जाएगा टू एक्स, तो माइनस और माइनस तो क्या हो गया प्लस, तो प्लस बी टू एक्स। इसका मतलब जो फोर्स है वो डायरेक्टली किस पे डिपेंड कर रहा है, एक्स की सिंगल पावर पे, तो प्रोपोर्शनल टू एक्स, ये अपना इसका सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ओके बेटा, फिर अपना अगला आता है ट्वेल्थ क्वेश्चन, थर्टीन क्वेश्चन। इसमें आपको दो डायटोमिक मॉलिक्यूल, एक ऐसा मॉलिक्यूल इसमें दो एटम है, उसके लिए आपको पोटेंशियल एनर्जी का फंक्शन गिवन है। दोनों मॉलिक्यूल की जो पोजीशन होती है ना, तो यहाँ पे जैसे मान लो दो मॉलिक्यूल है, उनके बीच का सेपरेशन अगर x है, तो इस x के हिसाब से जो पोटेंशियल एनर्जी होती है सिस्टम की, वो उसका फॉर्मूला आपको ये दिया हुआ है। क्या पूछ रहे हैं बेटा है कि if the dissociation energy of the molecule is D, तो D कितना होगा। डिसोसिएशन एनर्जी का मतलब यहां पर विघटन ऊर्जा, देखो इन्होंने क्या बोला, इनफाइनाइट पे एनर्जी माइनस, तो इन्होंने डिसोसिएशन एनर्जी का मतलब भी आपको बता दिया कि इनफाइनाइट पे पोटेंशियल एनर्जी और इक्विलिब्रियम पे पोटेंशियल एनर्जी का जो डिफरेंस होता है उसको बोलते हैं। तो सबसे पहले तो डी है मेरे पास, u की वैल्यू कहां पर, x इक्वल्स टू इनफाइनाइट पर, माइनस u की वैल्यू कहां पर, एट इक्विलिब्रियम। सबसे पहले तो मुझे इक्विलिब्रियम कहां है ये निकालना पड़ेगा। तो इक्विलिब्रियम कहां है ये निकालने के लिए आप इस फंक्शन को क्या करोगे, डिफरेंशिएट करोगे। तो फोर्स निकालना है मुझे, है ना, ए, ए स्क्वायर बाई, तो पहले मैं एनर्जी लिख देता हूं, ए एक्स की पावर 12 माइनस बी एक्स की पावर 6, ओके। अब इसमें हम सबसे पहले तो u की वैल्यू जब इनफाइनाइट डालेंगे ना, तो पहले फोर्स निकाल लेता हूं मैं। फोर्स हो जाएगा मेरे पास minus of d u by d x इस तरह से, तो minus a minus twelve x की पावर माइनस तेरह और इधर माइनस बी माइनस छः एक्स की पावर माइनस सात, ये आ जाएगा। तो ये आ जाएगा प्लस ट्वेल्व ए एक्स की पावर तेरह और ये आ जाएगा प्लस प्लस वापस माइनस, तो माइनस सिक्स बी एक्स की पावर सात। फोर्स को जीरो करना है तो इक्विलिब्रियम के लिए क्या करेंगे, है ना, एट इक्विलिब्रियम एफ को करो जीरो के इक्वल। एफ कितना है मेरे पास, तो ट्वेल्व ए एक्स की पावर सात को कॉमन ले लेता हूं मैं, तो एक्स की पावर सात को कॉमन लिया, इधर बच जाएगा सिक्स बी बाई वन। इसका मतलब ये आ जाएगा मेरे पास x is twelve a upon six b, तो ट्वेल्व ए अपॉन एक्स की पावर सिक्स is six B, इसका मतलब x हो जाएगा twelve a upon six b की पावर वन बाई सिक्स, ये आ गया। तो x की पावर सिक्स एक्चुअली मुझे पता चल चुका है, वन बाई सिक्स भी छोड़ दो इसको, तो इसको x की पावर सिक्स लिख दो बस, ठीक है। अब यहां पर u इनफाइनाइट पे तो कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। अब यहां पर b की वैल्यू, अब x की पावर ये जो इनफाइनाइट पे तो जीरो हो गया क्योंकि x की वैल्यू इनफाइनाइट डालोगे पूरा जीरो बन जाएगा। अब x की पावर सिक्स की वैल्यू है twelve a upon six b, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं x की power six is two a by b. ये देखो ये क्या है, x की पावर ट्वेल्व मतलब x की पावर सिक्स का स्क्वायर है ना, तो ये हो जाएगा मेरे पास a upon Two A upon B का square minus B upon x की पावर सिक्स की value two A upon B हो गया। ये कितना आ जाएगा मेरे पास, देखो ऊपर इसको ले जाओगे तो B square upon four A minus B square upon two A, तो बी स्क्वायर अपॉन टू और एक आगे माइनस लगा हुआ है तो मेरा फाइनल आंसर बन जाएगा B square upon four A. ये इसकी डिसोसिएशन एनर्जी हो जाएगी। मतलब अगर आपको इस मॉलिक्यूल को, दोनों मॉलिक्यूल को अगर आपको हटाना है, दूर दूर करना है, इनफाइनाइट पे लेके जाना है, तो आपको इतनी एनर्जी उस मॉलिक्यूल को देनी पड़ेगी। ये डिसोसिएशन एनर्जी का मतलब होता है। ओके बच्चों, तो आपका आंसर आ रहा है B square upon four A. देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा अपना, B square upon four A, तो मेरा ये फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। ओके बेटा, तो B square upon four A आपका ऑप्शन हो जाएगा। लिखें एक बार सॉल्यूशन, ये आपके सामने स्क्रीन पूरी रही। ओके बच्चों, तो अपना फोर्थ ऑप्शन यहाँ सही हो गया इसका। आगे बढ़ते हैं फोर्टीन्थ क्वेश्चन पे। फोर्टीन्थ क्वेश्चन में आपको light and heavy object have equal momentum which have greater kinetic energy. तो मोमेंटम और काइनेटिक एनर्जी का रिलेशन होता है पी स्क्वायर बराबर दो किलोमीटर, ऐसे याद रखो। वैसे तो याद होगा, सिंपल सा रिलेशन है, पर जिसको कंफ्यूजन होता है कि भाई टू किधर आएगा, ऐसे याद रखो पी स्क्वायर बराबर दो किलोमीटर, टू के एम, है ना। अब यहां पर काइनेटिक एनर्जी के लिए मैं क्या लिखूंगा, P square upon two M. अगर मोमेंटम इक्वल हो तो काइनेटिक एनर्जी बेटा किस पे डिपेंड करता है, वन अपॉन मास पे। तो मोमेंटम सेम है तो जिसका मास ज्यादा उसकी काइनेटिक एनर्जी कम, और जिसका मास कम उसकी काइनेटिक एनर्जी ज्यादा। तो यहाँ ग्रेटर काइनेटिक एनर्जी किसकी आएगी, जिसका मास कम है, यानी कि हल्के ऑब्जेक्ट की काइनेटिक एनर्जी जो है वो ज्यादा आएगी। ओके बच्चों, अगला आता है फिफ्टींथ क्वेश्चन। फिफ्टींथ क्वेश्चन में आपको बोला है बॉडी जो है बीस और पांच, इनमें सेम फोर्स लगाया अपन ने फोर केजी वेट। देखो फोर केजी वेट जो है ना फोर्स की वैल्यू है। एक केजी वेट कितना होता है, एक केजी वेट होता है वन इंटू जी न्यूटन। तो फोर केजी वेट कितना हो जाएगा न्यूटन में अगर आप कन्वर्ट करोगे तो ये हो जाएगा फोर इंटू जी न्यूटन, और जी की वैल्यू जनरली अपन टेन लेते हैं तो इसका मतलब फोर्टी न्यूटन हो जाएगा, है ना। अब इसमें दो बॉडी है ट्वेंटी और फाइव की, इनके मास है, एक्वायर सेम काइनेटिक एनर्जी। अब इनमें सेम काइनेटिक एनर्जी अगर मुझे लानी है तो या तो आप देखो फोर्स वर्क एनर्जी थ्योरम से कर लो, या फिर आप बेसिक जो वन डी मोशन के कंसेप्ट होते हैं वो यूज कर लो। तो सेम काइनेटिक एनर्जी का मतलब यहां पर kinetic energy of A and B same है, इसका मतलब वर्क डन भी सेम रहा होगा, है ना। तो वर्क डन क्या हो जाएगा, वर्क डन जो ए पे हुआ और जो वर्क बी पे हुआ वो सेम होना चाहिए, है ना। अब वर्क जो ए और बी पे हुआ वो सेम आना चाहिए, तभी तो काइनेटिक एनर्जी सेम आएगी। वर्क को मैं क्या लिखूंगा, फोर्स ए डिस्प्लेसमेंट ए, और इधर आ जाएगा फोर्स बी डिस्प्लेसमेंट बी।
है ना। और वो कॉस एंगल तो फिर आपको बाय डिफॉल्ट अगर कुछ एंगल नहीं दिया तो आपको ये मानना है कि डिस्प्लेसमेंट जो है वो फोर्स की डायरेक्शन में ही हो रहा है, ठीक है। तो ये आपका डिस्प्लेसमेंट। तो इस केस में देखो फोर्स तो दोनों पे सेम था ना, फोर्स तो अपन ने फिक्स लगा दिया, तो ये चीज तो सेम है, इसका मतलब डिस्प्लेसमेंट भी सेम होना चाहिए। तो डिस्प्लेसमेंट को मैं कैसे लिखूंगा बेटा, half acceleration of A T A square, half acceleration of B T B square. इन्होंने पूछा है टी और टी बी का रेशियो, तो T A by T B ये आ जाएगा मेरे पास A B by acceleration of A root में। एक्सेलरेशन क्या होता है, फोर्स बाय मास, तो ये आ जाएगा force by mass of B, force by mass of A, तो ये आ जाएगा root of M A by M B. M A कितना है मेरे पास 20 और ये कितना है 5, तो ये हो जाएगा 20 बाई 5, ये 5, तो ये कितना आ जाएगा 4, इसका मतलब 2। तो मेरा आंसर क्या हो जाएगा बेटा इसका, सेकंड ऑप्शन जो है इसका करेक्ट है फिफ्टींथ का। ओके बच्चों, नेक्स्ट आते हैं हम सिक्सटींथ क्वेश्चन पे। सिक्सटीन क्वेश्चन पे स्प्रिंग जो है वो एक गन, देखो गन के अंदर एक स्प्रिंग होती है, है ना, तो स्प्रिंग जब कंप्रेस होती है, बुलेट क्या करती है, स्प्रिंग को कंप्रेस करती है। जैसे अपन ट्रिगर दबाते हैं तो वो स्प्रिंग की जो एनर्जी वो सारी की सारी बुलेट को मिल जाती है काइनेटिक एनर्जी की टर्म्स में, है ना। तो यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि स्प्रिंग जो है उसकी वजह से गेंद, अब गेंद क्या मतलब वो बुलेट जो है उसका वेग कितना होगा। तो यहाँ पर देखो सारी की सारी हाफ के एक्स स्क्वायर किसको मिलेगी बेटा, काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में गेंद को मिल जाएगी। तो इस केस में मेरे पास v कितना आ जाएगा, के एक्स स्क्वायर बटा m। के का वैल्यू कितना दिया हुआ है 90, लेकिन ध्यान रखना ये सेंटीमीटर, न्यूटन पर सेंटीमीटर है ना, तो के में थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, 90 न्यूटन पर सेंटीमीटर। सेंटीमीटर को लिखो ten to the power minus two metre, तो ये हो जाएगा 9000 न्यूटन पर मीटर। तो न्यूटन पर मीटर 9000 हो गया। एक्स की वैल्यू कितनी है, कंप्रेस बाय 12 सेंटीमीटर, तो 12 बाई 100 का स्क्वायर कर दो, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना है ना इसलिए। और मास कितना दिया आपको, मास दिया है 16 ग्राम, ग्राम को लिख दो ten power minus three. Okay बच्चों, तो ये हो गया। अब इसमें देखो यहाँ पर 12 बाई एक्स तो देखो पूरा बाहर आ जाएगा ना, तो 12 बाई 100 तो एज it is बाहर निकाल दो, क्योंकि स्क्वायर है तो स्क्वायर से रूट हट जाएगा। 9 का 3 बाहर आएगा, 16 का 4 बाहर आएगा, टेन पावर थ्री ऊपर जाके टेन पावर सिक्स बनेगा तो अब बाहर आ जाएगा टेन पावर थ्री, तो ये बाहर टेन पावर थ्री आ जाएगा।
ठीक है, अब देखो 4 से ये कटेगा 3 बार, तो ये आ जाएगा 9 इंटू टेन पावर थ्री, तो टेन पावर वन, तो ये आ जाएगा 90 मीटर पर सेकेंड। इजी कैलकुलेशन इसमें 90 मीटर पर सेकेंड आपका आंसर बन रहा है, 16 का बन जाएगा सेकेंड ऑप्शन। ओके बच्चों, नोट करो। फिर उसके बाद सेवनटीन क्वेश्चन में spherical ball of mass 20 KG is stationary at top of hill of 100 metre, है ना। देखो एक पहाड़ बनाते हैं ना, इस पहाड़ पे कितना 100 मीटर ऊंचा पहाड़ है, पहाड़ क्या, पहाड़ के नाम पे धब्बा, फिर तो ये 100 मीटर ऊंची तो बिल्डिंग होती है, है ना। तो 100 मीटर ऊंचा पहाड़ है, इसके ऊपर एक 20 किलो का ऑब्जेक्ट है जो रुका हुआ है। अब ये स्लाइड करता है smooth surface to the ground, अब कहीं कोई फ्रिक्शन नहीं है ना, तो ये यहाँ पर स्लाइड करते हुए नीचे आएगा, क्लाइंब अप अनदर हिल, फिर एक छोटा पहाड़ और है, पहाड़ के आगे उसका बच्चा भी एक है ना, तो ये 30 मीटर हाइट का छोटा पहाड़ है ना, उसी का बच्चा मान लो इसको। Finally slide down the horizontal base, फिर उसके बाद वापस 30 मीटर ऊंचा चढ़ने के बाद वो जमीन पे नहीं आया, फिर वो 20 मीटर ऊंचे बेस पे स्लाइड कर रहा था, फाइनली 20 मीटर की हाइट है। तो वो यहाँ से अब ये जो है स्लाइड होके ऐसे यूं गिरा, फिर यूं गिरा, फिर यूं, फिर ये ऐसे आके इधर आ गया, और यहाँ इसकी स्पीड आपको पूछिए कितनी होगी, बताना है। अब इस केस में देखो यहाँ जो टोटल हाइट में चेंज आया वो हाइट का चेंज कितना आया, 100 मीटर से फाइनली 80 मीटर, तो उसकी जो हाइट में लॉस आया है वो हाइट का लॉस कितना आया बेटा, डेल्टा एच, ये आया 20, इतने आए ना। अब ये जो 20 का जो लॉस आ रहा है ये लॉस कैसे कवर होगा? अब ये लॉस सारा का सारा जो पोटेंशियल में आया, हाइट कम हुई मतलब पोटेंशियल कम हुई, तो ये पोटेंशियल एनर्जी किसमें कन्वर्ट होगी, ये कन्वर्ट होगी काइनेटिक एनर्जी में। तो यहां पर डेल्टा यू जो लॉस हुआ है वो डेल्टा के गेन में कन्वर्ट होगा। तो डेल्टा यू लॉस कितना हो जाएगा इस केस में, डेल्टा यू लॉस हो जाएगा मेरे पास एम जी डेल्टा एच, है ना। अब लॉस जो है वो गेन में कन्वर्ट हो जाएगा, तो इधर हो जाएगा हाफ एम वी स्क्वायर, ये वी एम से एम उड़ेगा तो वी आ जाएगा टू जी डेल्टा एच। टू कितना, टू तो टू ही होता है, जी कितना लेना है बाय डिफॉल्ट ना टेन ले लेते अपन, ऑप्शन दूर दूर है कोई दिक्कत नहीं आएगी। डेल्टा एच कितना है अस्सी, नहीं अरे ये तो बीस नहीं है, अस्सी आएगा ना, सॉरी ये अस्सी आएगा। तो अपने पास यहाँ पर जो बचेगा ट्वेंटी टेन, ये आ जाएगा अस्सी तो यह आ जाएगा आठ और दो सोलह सौ, सोलह सौ का स्क्वायर रूट कितना होता है, परफेक्ट फोर्टी हो जाएगा ये तो। तो फोर्टी यहाँ पर मेरा आंसर आ जाएगा, थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। तो ये सिंपल सा एनर्जी कंजर्वेशन का क्वेश्चन है। ओके बच्चों, नेक्स्ट बात है, तो एक बार सॉल्यूशन नोट कर लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, है ना। ये जब भी मैं आपको क्वेश्चन पूरा हो जाता है मैं आपको स्क्रीन से हट जाऊंगा, तो आप उस टाइम पे स्क्रीनशॉट ले लेना जिस भी क्वेश्चन में आपको सॉल्यूशन नोट करना है, है ना। अगला आता है अपना eighteenth, girl swing in a girl in a swing is 2.5 metre above the ground at maximum height. देखो एक झूला झूल रही है एक लड़की है ना, सावन का झूला, सावन चल रहा है ना अभी आने वाला मतलब। अब इस केस में ये जमीन है ना, तो ये इन्होंने क्वेश्चन देखो झूले पे भी क्वेश्चन बना दिया ना, झूला भी नहीं झूलने दे रहे उसको। यहाँ पर 2.5 मीटर तो इसकी हाइट है, 1.5 मीटर इसकी लोएस्ट पॉइंट की हाइट है जमीन से, है ना। अब झूला झूलेगी तो यहाँ पे तो उसकी स्पीड कितनी होगी, देखो यहाँ पे उसकी स्पीड हो जाएगी जीरो। फिर जब वो झूला झूलते झूलते यहाँ, यहाँ से जब वो झूला झूलते हुए जब नीचे आएगी, नीचे आएगी तो उसकी स्पीड बढ़ेगी, तो यहाँ मैक्सिमम स्पीड हो जाएगी। तो कौन सी चीज का लॉस होगा, पोटेंशियल एनर्जी का लॉस होगा, है ना। तो यहाँ पर वही एम जी डेल्टा एच जो लॉस होगा वो सारा का सारा किसमें कन्वर्ट होगा, हाफ एम वी स्क्वायर में। एम से एम उड़ा दो तो वी कितना आएगा, root two G delta H. Two G की वैल्यू कितनी है टेन, डेल्टा एच कितना है ढाई माइनस डेढ़, तो ढाई माइनस डेढ़ तो ये हो जाएगा ट्वेंटी, है ना। तो रूट ट्वेंटी, रूट ट्वेंटी में से चार को मैं दो रूट पांच लिख सकता हूं। चलो तो मेरा आंसर क्या आएगा बेटा इसमें, सेकंड ऑप्शन आ गया। तो second option is correct for eighteen. Okay बच्चों, अगला आता है अपना नाइनटीन क्वेश्चन, सॉल्यूशन नोट करें इसका। नाइनटीन में क्या बोल रहे हैं कि दो किलो का एक ऑब्जेक्ट है, दूसरा चार किलो का ऑब्जेक्ट है, इन दोनों को साठ फीट की हाइट से अपन ने बिल्डिंग से गिराया। After a fall of thirty feet each towards earth, their respective kinetic energy will be in ratio. तो जब ये तीस फीट गिर चुके होंगे, है ना, तो इनकी काइनेटिक एनर्जी का रेशियो क्या होगा। तो देखो यहां पर इनकी जो पोटेंशियल एनर्जी है एच वन, बाद में जो पोटेंशियल एनर्जी आएगी एच फाइनल, ये जो डिफरेंस आ रहा है, ये टोटल हाइट तो आपको दी हुई थी साठ फीट, है ना, ये टोटल आपको दिया हुआ है तीस फीट फाइनल बचा। तो इसमें जो फाइनली यहां पर बचेगा मेरे पास अब ये डेल्टा एच यही तो है, इसकी वजह से क्या होगा, पोटेंशियल एनर्जी जो काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू पूछी है ना, काइनेटिक एनर्जी का रेशियो, तो काइनेटिक एनर्जी क्या होगा, जो भी लॉस होगा पोटेंशियल में वो सारा का सारा कन्वर्ट होगा काइनेटिक में। पोटेंशियल में लॉस कितना हो जाएगा, एम जी डेल्टा एच। अब इन्होंने अपन से पूछा है काइनेटिक एनर्जी का रेशियो, स्पीड स्पीड नहीं पूछी है, खाली काइनेटिक एनर्जी पूछी है, तो के वन बाई के टू, वन का मतलब है यहाँ पर ये है फर्स्ट ऑब्जेक्ट और ये है सेकंड ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो ये हो जाएगा M one G delta H one, M two G delta H two. अब इन्होंने बोला है कि प्रत्येक ईच बॉल जो है वो कितना गिरी, 30 फीट, तो 30 फीट प्रत्येक बॉल जो है वो 30 फीट गिर चुकी है, तो डेल्टा एच तो दोनों केस में सेम है, है ना। इसका मतलब क्या हुआ, डेल्टा एच वन और डेल्टा एच टू दोनों का 30 आ रहा है, तो ये तो कट जाएगा, जी से जी उड़ जाएगा, क्या बचा मेरे पास, M one by M two that is two by four, मतलब कि one by two, one by two से मेरा ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन करेक्ट। ओके बच्चों, नोट करें इसका सॉल्यूशन। तो इस केस में मेरा third option one S two two correct हो गया। अगला आता है ट्वेंटी। ट्वेंटी में आपको लाइटर बॉडी जिसका मास एम है, वेलोसिटी we है, हेवियर बॉडी जिसका मास और वेलोसिटी इतनी है, सेम काइनेटिक एनर्जी। अपने पास एक रिलेशन होता है, देखो पी स्क्वायर बराबर टू के एम, पी स्क्वायर बराबर दो किलोमीटर। काइनेटिक एनर्जी को मैं लिख सकता हूं पी स्क्वायर बराबर अपॉन टू एम। अब ये बोल रहे हैं सेम काइनेटिक एनर्जी है, तो K one equals to K two, इसका मतलब कि P one square upon two M one, P two square two M two. अब देखो इसमें लाइटर बॉडी का मास एम वन है, मतलब कि एम वन जो है वो एम टू से कम है, एम टू वाली तो भारी वो ऑब्जेक्ट है ना। तो इसका मतलब ये हुआ मेरे पास कि अब देखो यहां पर काइनेटिक एनर्जी सेम है, तो जिसका मास कम है उसका मोमेंटम भी कम होना चाहिए फिर तो, है ना। तो जिसका मास कम, इसका मतलब पी स्क्वायर, या इसको यहीं से लिख देते ना, P equals to root two K M, तो P is directly proportional to root M. तो जिसका मास कम उसका मोमेंटम भी कम। अब हमें पता है कि यहां पर m1 जो है वो m2 से कम है। m1 m2 से कम होने का मतलब क्या है कि रूट ऑफ m1 भी m2 से कम होगा रूट में।
इसका मतलब P1 भी कम होगा P2 से, इसका मतलब M1 V1 कम होगा किससे, M2 V2 से। तो इस केस में मेरे पास M1 V1 less than M2 V2, मेरा ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो गया बेटा, फोर्थ ऑप्शन यहाँ करेक्ट है। ओके बच्चों, ये अपना 20 क्वेश्चन। 21 पे आते हैं। ये क्वेश्चन तो काफी फेमस सा क्वेश्चन है, मुझे लगता है सभी को इसका आंसर भी पता होगा, है ना। इन्होंने बोला है कि A B C D ends in a circular loop of radius R, a heavy a body slide down the track point A height 5 centimetre, maximum value of R. देखो कंप्लीट सर्कुलर लूप अगर कंप्लीट हो उसके लिए एच जो है ना वो फाइव बाई टू are से ज्यादा होना चाहिए। ये रिलेशन तो आपको पता होगा, NEET में बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया, रिसेंटली 3-4 सालों में 2 बार क्वेश्चन आया हुआ है इससे, है ना। तो ये तो आप याद रखो बेटा। अब एच जो है वो कम से कम ढाई आर हो या उससे ज्यादा हो। अब यहाँ 5 सेंटीमीटर दिया हुआ है तो 5 से 5 तो उड़ा दो, तो ये कितना हो जाएगा 2 लेस देन आर, तो R less than equals to 2 centimetre. मतलब मैक्सिमम वैल्यू जो आप रेडियस की रख सकते हो वो कितनी रख सकते हो, केवल 2 सेंटीमीटर रख सकते हो। तो मेरा यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो गया। ओके बेटा, अगला आता है 22। 22 में आपको बॉडी दी गई है मास 2m और m, जिनका काइनेटिक एनर्जी है आठ एस टू वन में, रेशियो ऑफ मोमेंटम, फिर वही पी स्क्वायर बराबर टू एम, तो पी स्क्वायर बराबर टू एम होता है, टू के एम होता है, तो पी इतना हो गया, तो P one upon P two root of two K one M one K two M two, simple दो इक्वेशन बना के डिवाइड कर दो, है ना। 2 तो कट गया, के कितना दिया आपको एट एस टू वन में, मास कितना दिया है टू एम और एम, तो ये तो देखो आठ दो सोलह, सोलह का स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा चार एस टू एक। थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो गया। तो 22 का कौन सा हो गया, थर्ड। ओके बेटा, फिर इसके बाद आएगा मेरे पास 23। 23 में आपको बोला है what is the velocity of bob of a simple pendulum at its mean position if it is able to rise 10 centimetre height. ये वो झूले वाले केस है। अब कई लोग क्या कहते हैं सिंपल पेंडुलम दे दिया, अरे सिंपल पेंडुलम तो सिलेबस में नहीं था, अपना तो वर्क पे एनर्जी सर्कुलर आना था। तो बेटा सिंपल पेंडुलम तो एक ऑब्जेक्ट है, परफॉर्म तो सर्कुलर मोशन ही कर रहा है, और सिंपल झूले वाले तो केस हो गया है। तो इस केस में ये जो डेल्टा एच है ये आपको कितना दिया हुआ है 10 सेंटीमीटर की, वो मीन पोजीशन से 10 सेंटीमीटर राइज होगी। तो आपको क्या बताना है, वेलोसिटी बताना है। यहाँ पे झूला वाले केस में क्या अपन को हाइट दी हुई थी और वेलोसिटी पूछा था, वापस वही वाला केस हो गया, तो v कितना हो जाएगा रूट टू जी एच, है ना भाई। कंसेप्ट तो वही है ना, हाफ एम वी स्क्वायर जो मीन पोजीशन पे है वो किस में कन्वर्ट होगी, एम जी डेल्टा एच में।
तो अब यहाँ पर root two G delta H या एच लिख दो, तो टू जी की वैल्यू कितनी लूँ, नाइन पॉइंट एट ले लेता हूँ। एच कितना दिया हुआ है, टेन सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर लो तो टेन, वन बाई टेन मीटर हो जाएगा। तो ये आ जाएगा मेरे पास नाइनटी, नाइनटीन पॉइंट सिक्स। 19.6 को मैं 196 डिवाइड बाय 100 लिख दूं तो कोई दिक्कत तो नहीं है। 196 का स्क्वायर रूट कितना होता है, 14 का स्क्वायर एक सौ शून्य होता है, तो आ जाएगा चौदह बटा दस, मतलब कि 1.4 मीटर पर सेकेंड। सेकेंड ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। ओके बेटा, अगला है चौबीस नंबर क्वेश्चन। चौबीस नंबर क्वेश्चन में machine which is 75% efficient uses 12 joule of energy in lifting up a 1 kg mass through a certain distance, है ना। The mass is then allowed to fall through that distance, the velocity at the end of the fall. देखो एक मशीन जो है वो 75% एफिशिएंसी से उसने 12 जूल एनर्जी यूज करी, 12 जूल तो उसने ली है, तो आउटपुट कितना दिया होगा, आउटपुट दिया होगा केवल उसका 75%। तो एफिशिएंसी क्या होता है, energy out by energy in into 100%, यही होता है। तो ये तो आ जाएगा 75% एनर्जी आउट और एनर्जी इन, ये दी हुई आपको 12 जूल 100%, तो ये आ जाएगा एनर्जी आउटपुट जो आएगा वो आएगा मेरे पास 12 का 3/4 यानी कि 9 जूल। तो 9 जूल तो इसकी क्या आ जाएगी मेरे पास आउटपुट एनर्जी, मतलब इतनी एनर्जी जो है वो ऑब्जेक्ट को उठाने में काम आई है। तो इसका मतलब पोटेंशियल एनर्जी कई लोगों ने 12 जूल बढ़ा दी होगी, पोटेंशियल एनर्जी 12 जूल नहीं बढ़ेगी, इसका मतलब डेल्टा यू जो होगा वो होगा एनर्जी आउट के इक्वल। तो ये केवल कितना जूल बढ़ेगा, ये केवल 9 जूल बढ़ेगा। तो यहां से यहां तक जो डेल्टा यू आया वो इतना आया। बाद में जब इसको गिराओगे वापस तो ये ऑब्जेक्ट की सारी की सारी जो पोटेंशियल हमने बढ़ाई थी, मतलब देखो मशीन ने पहले वर्क किया ऑब्जेक्ट की पोटेंशियल को बढ़ाने में, बाद में वही पोटेंशियल एनर्जी किसमें कन्वर्ट होगी, वो कन्वर्ट होगी ऑब्जेक्ट की काइनेटिक एनर्जी में। तो बाद में यही डेल्टा यू कन्वर्ट हो जाएगा डेल्टा के में आफ्टर ड्रॉपिंग। तो जब हमने इसको ड्रॉप कर दिया तो ड्रॉप करने के बाद डेल्टा यू जो है वो डेल्टा के में कन्वर्ट होगा। डेल्टा यू यहां पर कितना है मेरे पास, नो, डेल्टा के हाफ एम वी स्क्वायर है ना। फाइनल स्पीड यहाँ पे मान लेते हैं कि जब वापस को गिराएंगे तो v final जो है वो v के बराबर है, तो v हो जाएगा nine into two divide by mass कितना दिया है, मास दिया है 1, तो ये आ जाएगा root eighteen metre per second ये मेरा आ गया थर्ड ऑप्शन करेक्ट। तो 24 का कौन सा हो गया, थर्ड। ओके बेटा, फिर आता है नेक्स्ट 24 का 25। 25 में बोला है particle is moving in circular path of radius under of radius a under the, यहां पे भी ए लिखा हुआ है ना, of radius a under the action of attractive potential U equals to minus this. तो टोटल एनर्जी कितनी होगी? देखो इस केस में आपको अट्रैक्शन पोटेंशियल दिया हुआ है, है ना, तो जो एनर्जी है यू कितना हो जाएगा, minus K by two R. ये जो है इससे फोर्स आप कैसे निकालोगे, minus of D U by D R, two R square है ना, तो ये हो जाएगा minus K by two R की पावर माइनस टू का डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाएगा, माइनस टू आर की पावर माइनस तीन, है ना। अब ये जो फोर्स है देखो वो इसको क्या करेगा, सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करेगा, तो ये हो जाएगा फोर्स जो है वो सेंट्रीपिटल का काम करेगा, तो M V square by R is K, two से टू उड़ा दो, प्लस से प्लस, माइनस से माइनस उड़ गया, K upon R square, R cube sorry. तो इससे एम वी स्क्वायर कितना आ जाएगा मेरे पास, के बाई आर स्क्वायर, ठीक है। अब एम वी स्क्वायर इतना हो गया तो इससे काइनेटिक एनर्जी कितनी निकालूंगा मैं, काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी हाफ एम वी स्क्वायर, तो हाफ एम वी स्क्वायर जो है ये हो जाएगा मेरे पास हाफ, एम की जगह क्या आ जाएगा मेरे पास, यहां पर एम की जगह एम, ठीक है, एम वी स्क्वायर की जगह लिखूंगा के अपॉन आर स्क्वायर. अब इस केस में आपको यहां पर जो अट्रैक्शन पोटेंशियल दिया है उससे आपने क्या करा, फोर्स निकाला, फोर्स से आपने काइनेटिक एनर्जी निकाल ली। अब यहां पर आपको टोटल एनर्जी पूछी है, देखो टोटल एनर्जी क्या हो जाएगी यहां पर, potential plus kinetic. Potential energy कितनी है मेरे पास, पोटेंशियल एनर्जी दिया minus K upon two R square, kinetic energy कितनी है K upon two R square plus में, तो ये टोटल कितना आ जाएगा जीरो। तो मेरा ऑप्शन यहाँ बन जाएगा जीरो जीरो, यानी कि सेकेंड ऑप्शन यहाँ करेक्ट है। तो 25 का मेरा आंसर कौन सा करेक्ट है बेटा, सेकेंड। नोट करें एक बार। अगला बच्चों अपना आता है 26 क्वेश्चन। इसमें आपको बोला है कि एक बॉडी वापस इसी वाला केस में कि ये हाइट एच कितना होना चाहिए ताकि ये कंप्लीट करे सर्कुलर मोशन को। तो एच जो है वो फाइव बाई टू आर से ज्यादा होना चाहिए, है ना। अब रेडियस कितना होता है, डायमीटर का आधा होता है, तो फाइव बाई टू, डायमीटर को कैपिटल डी बोला है तो डी बाई टू लिख दो। इसका मतलब हाइट जो है वो फाइव बाई फोर डी से ज्यादा होना चाहिए। तो मिनिमम हाइट जो रिक्वायर्ड है वो कम से कम कितनी है, फाइव बाई फोर डी। ओके बेटा, ये अपना 26 क्वेश्चन। 27 पे आते हैं।
27 बोला है कि मास एम एक्सेलरेट कर रहा है uniformly from rest to velocity v1 in t time. देखो t इक्वल्स टू जीरो पे वेलोसिटी कितनी है, जीरो। फिर बाद में यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन से एक्सेलरेट होके t टाइम बाद इसकी वेलोसिटी कितनी हो जाती है, v1। तो यहाँ पर t टाइम के बाद वेलोसिटी v1 हो रही है। तो इस केस में, इस केस में फोर्स जो है वो आपको एक्सेलरेशन कांस्टेंट दिया हुआ है, मास m दिया हुआ है। तो सबसे पहले एक्सेलरेशन निकाल लो, कितना होता है, delta v by delta t. तो v1 one minus zero upon t one minus zero, v one upon t one, ठीक है। ये हो गया आपके पास यहाँ पर एक्सेलरेशन। अब ये बोल रहे हैं इंस्टेंटेनियस पावर। इंस्टेंटेनियस पावर क्या होती है? पावर इंस्टेंटेनियस होता है एफ डॉट वी। अब देखो फोर्स जिस तरफ लग रहा है उसी तरफ ऑब्वियसली बात है वेलोसिटी मिली होगी, तो फोर्स भी इसी तरफ लग रहा है। फोर्स क्या है, m इंटू ए, वेलोसिटी क्या हो जाएगी, u प्लस ए टी, है ना। और u प्लस ए टी के बाद यहाँ पर कॉस कितना है इन दोनों के बीच का एंगल जीरो, तो m a zero plus a t one, cos zero के लिए प्लस वन होती है, तो ये जाएगा एम ए स्क्वायर टी। क्या ए की वैल्यू मुझे पता है? बिल्कुल पता है। तो we one बटा टी वन, तो M V by T square T one square into T. चौथा ऑप्शन यहाँ करेक्ट आ जाएगा सत्ताईसवें का। ओके बच्चों नोट करो। फिर आता है अट्ठाईसवां क्वेश्चन अपना। बच्चों यहाँ पर ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन में water fall from a height of 60 metre at a rate of 15 KG per second to operate a turbine. अब यहाँ एक टरबाइन को ऑपरेट करवा रहे, पानी जो है वो 60 मीटर की हाइट से गिर रहा है, तो 60 मीटर की हाइट से पानी आया, यहाँ टरबाइन की ब्लेड्स रही होंगी, फिर ये टरबाइन घूमेगा और बिजली बनेगी, बिजली बनेगी तभी आपका फोन चार्ज होगा, तभी आप पढ़ाई कर पाओगे, है ना। तो यहाँ पर 60 मीटर की हाइट से तो पानी गिराया इन्होंने, पानी गिरने की रेट आपको दी गई, loss due to frictional force is 10%। तो यहाँ जो एमजीएच पोटेंशियल एनर्जी रही होगी उसका केवल 90% ही हाफ एमवी स्क्वायर में कन्वर्ट होगा, केवल कितना 90%, बाकी 10% कहाँ चला गया जो एयर फ्रिक्शन की वजह से लॉस आता है उसमें। How much power is generated turbine, तो टरबाइन कितनी पावर जनरेट करेगा। देखो जितनी एनर्जी उसको मिली उसी को मान लो टरबाइन की एफिशिएंसी मान लिया पूरी है, तो टरबाइन पूरी पावर जनरेट कर देगा जितनी उसको मिली उसको। तो पावर ऑफ टरबाइन ये हो जाएगा 90% ऑफ M G H by T, यही होगा। 90% का मतलब होता है नाइन्टी बाई हंड्रेड, है ना, ये एम जी एच टी। अब एम बाई टी तो मुझे दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है इन्होंने, 15 किलो पर सेकेंड, तो नाइन बाई टेन ये दिया हुआ है 15 के जी पर सेकेंड, जी दिया हुआ है 10, हाइट दी हुई है 60। चलो तो अब मुझे आंसर किलोवाट में बताना है, किलोवाट में बताना है, ठीक है बताएंगे। तो ये कितना आ रहा है, 15 और 6 90 और 9, तो यह जाएगा मेरे पास 81, 15 और 6 90, 90 और 9 810 और 2 जीरो हो रहे, डिवाइड बाई 10, तो ये कितना आ जाएगा 8100 वाट। किलो में कन्वर्ट करने के लिए 1000 से डिवाइड कर दो तो ये आ जाएगा 8.1 किलोवाट। तो 8.1 किलोवाट अपना आंसर आ जाएगा थर्ड ऑप्शन। ओके बच्चों, ये अपना ट्वेंटी एट क्वेश्चन हो गया, नोट करो, फोर्थ ऑप्शन ट्वेंटी एट का अपना आ जाएगा थर्ड ऑप्शन। बच्चों अगला आता है twenty nine question. Twenty nine question में आपको देखो यहाँ पर एक इलेक्ट्रिक पंप दिया हुआ है जो कि एक ऊपर पानी की टंकी को भरने के काम आ रहा है ना। टंकी कितनी ऊपर है, 10 मीटर ऊपर है, है ना, ग्राउंड से। 5 मिनट लेता है और 10 किलोवाट पावर कंज्यूम करता है, ठीक है। तो इसकी इफिशियंसी कितनी होगी, देखो सबसे पहले तो पावर इनपुट आपको दिया हुआ है 10 किलोवाट। पावर आउटपुट कैसे निकालोगे बेटा, पावर आउटपुट हो जाएगा पानी कितना चढ़ाया और कितने टाइम में चढ़ाया। भाई वर्क डन अपॉन टाइम होता है ना, कितना वर्क किया और कितना टाइम लगा, तो वर्क सारा का सारा एमजीएच में कन्वर्ट हो रहा है, है ना। तो इस केस में एमजीएच, पानी कितना चढ़ाया इसने, तो देखो इसकी कैपेसिटी दी है 9 मीटर क्यूब, तो पानी का वॉल्यूम डेंसिटी इंटू वॉल्यूम कर लूं, G H divide by T. अब यहां पर ये रो कितना दिया है, टेन पावर थ्री होता है पानी का, है ना। फिर उसके बाद वॉल्यूम कितना दिया है, 9, जी लेना है 10, एच लेना है 10, डिवाइड बाय टाइम, टाइम दिया है 5 मिनट को सेकंड में जरूर कन्वर्ट करना बच्चों, तो ये आ जाएगा 5 इंटू सिक्सटी, तो ये कितना आ जाएगा मेरे पास, ये 0 से 0 उड़ा दो, तो ये कितना आ जाएगा 90 और ये 30, 3 बार कट जाएगा, तो ये आ जाएगा 3 किलोवाट। तो 3 किलोवाट जो है वो पावर आउटपुट में आई। इफिशियंसी कैसे बताते हैं बेटा, पावर आउटपुट by power input. Power output कितना है 3, और इनपुट पावर कितना है 10, और ये तो फ्रैक्शन में आएगा 0.3, तो आप इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना चाहते हो तो आप इसको किससे मल्टीप्लाई कर दो, 0.3 को 100 से मल्टीप्लाई कर दो, कितना आ जाएगा 30%। तो 30% जो है यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन बन जाएगा। ओके बेटा, तो ये फोर्थ हो गया 29 का। 30 पे आते हैं। 30 में आपको इनिशियली रेस्ट पे दिया हुआ है, undergoes 1D motion constant acceleration, power delivered to it at T time. अब यहाँ टी टाइम पे पावर पूछी, अभी अपन ने याद करो फॉर्मूला डिराइव किया था एक ऑब्जेक्ट के लिए, तो ये ऑब्जेक्ट है टी इक्वल्स टू 0 पे इसकी स्पीड 0 है, कांस्टेंट एक्सेलरेशन से चलता है, टी टाइम बाद इसकी स्पीड मान लिया v हो जाती है, तो पावर कितना हो जाएगा F into we. F कितना हो जाएगा इस केस में, F हो जाएगा, अच्छा यहाँ पे कांस्टेंट एक्सेलरेशन दिया मतलब फोर्स भी कांस्टेंट है, है ना, तो कांस्टेंट एक्सेलरेशन मतलब फोर्स भी कांस्टेंट, v को लिख दो 0 प्लस ए टी, तो F को आप चाहो तो लिख दो m into A, A into T, तो ये हो जाएगा एम ए स्क्वायर टी। तो पावर जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है टी की सिंगल पावर के, तो इसका मतलब power directly proportional to T की सिंगल पावर। तो ये मेरा ऑप्शन कौन सा करेक्ट है बेटा इसका, 30 का मेरा सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। ओके बच्चों, आते हैं हम 31 पे। 31 में आपको power of water pump is 2 kilowatt, amount of water it can rise in 1 metre. तो सिंपल पावर, अब देखो एफिशिएंसी कुछ ना दिया है तो आपको 100% मानना है, मतलब जितनी भी पावर ये यूज कर रहा है वो सारे की सारी पानी को चढ़ाने के काम आ जाएगी, है ना। घरों में पानी की मोटर लगी होती है ना, पानी ऊपर टंकियों में चढ़ाते हैं उससे, वैसे ही वाला केस है। तो 2 किलो वाट यानी कि 2000 एम, यही पूछा है इन्होंने, मास पूछा है, मतलब बेसिकली वॉल्यूम पूछा है, पर वो ठीक है मास आएगा तो वॉल्यूम भी आ जाएगा। जी 10 ले लो, एच 10, कितना टाइम लग रहा है, 1 मिनट यानी कि 60 सेकेंड। तो इससे एम आएगा 2 0 से 2 0 उड़ा दो, तो एम आ जाएगा इससे 60 इंटू बीस, बारह सौ किलो। अब पानी के लिए 1 केजी बराबर 1 लीटर होता है। फॉर वाटर डेंसिटी कितनी होती है, डेंसिटी होती है 1 केजी पर लीटर, है ना। इसका मतलब जो 1200 केजी पानी है उसको मैं 1200 लीटर भी बोल सकता हूं।
है ना, ये प्योर वाटर के लिए होता है, ठीक है। तो पानी कितना चढ़ेगा, 1200 लीटर पानी चढ़ेगा ऊपर। 31वें का हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन सही। ओके बेटा, चलो नोट करो। फिर आता है 32, 32 में देखते हैं। Car of mass M start from rest and accelerates so that instantaneous power delivered to car is constant. तो जो पावर को कार डिलीवर करी अपन ने, देखो रेस्ट से अपन ने एक तो स्टार्ट करा है, तो इनिशियली t equals to zero पे उसकी स्पीड जीरो है। फिर किसी भी t time बाद इसकी स्पीड हम मान लेते हैं v रही होगी, मास m, इस पे लगने वाला फोर्स अपन F मान लेते हैं। तो ये बोल रहे हैं कि इसका जो पावर का मैग्नीट्यूड, इंस्टेंटेनियस पावर, वो कांस्टेंट है P not. Instantaneous power क्या हो जाएगी, P बराबर F into we. अब देखो एक सिंपल सा यहाँ पे वेलोसिटी की अपन बात करेंगे, टाइम के साथ वेलोसिटी तो बढ़ेगी ना, लेकिन किस तरह से बढ़ेगी वही हमें बताना है। तो मैं फोर्स को लिख सकता हूं m dv by D T. Okay बच्चों, ये हो जाएगा मेरे पास into v equals to P naught, तो v dot d v P naught upon m d t, ये हो जाएगा v square by two P naught upon m t. अब v naught square by two, अब यहां पर ही आ जाएगा तो v आ जाएगा मेरे पास, चाहो तो जीरो से v डाल दो लिमिट, इधर भी जीरो से t डाल दो, तो ये आ जाएगा two P naught T divide by m. इसका मतलब v जो है वो डायरेक्टली किस पे प्रोपोर्शनल आ रहा है बेटा, t की सिंगल पावर, सॉरी आधी पावर। तो t की आधी पावर मतलब कि मेरा सेकंड ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। तो 32 का सेकंड ऑप्शन करेक्ट, t की पावर हाफ पे डिपेंडेंसी। ओके बच्चों, नोट करो। 33, 33 में आपको बताना है power of pump which can pump 200 kg water to height 200 metre in 10 second. Again same concept पे एक और क्वेश्चन अपना, M G H by T, कितना पानी ले जा रहा है 200, जी की वैल्यू है 10, हाइट है 200, divide by divide by T, T कितना है 10 सेकेंड, तो 10 से 10 उड़ा दो, कितना आ जाएगा 40,000, यानी कि 40 किलोवाट। तो ये मेरा हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट, 33 का फर्स्ट ऑप्शन। ओके बच्चों, फिर इसके बाद आता अपना थर्टी फोर्थ क्वेश्चन।
थर्टी फोर्थ में आपको बोला है कार जिसका मास कितना है 1250, मूव करती है त-, अ, 30 मीटर पर सेकंड से, डिलीवर करता है engine 30 kilowatt power, resistive force आपको दिया हुआ है 750 न्यूटन। तो what maximum acceleration can be given. चलो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको पावर दी गई है एफ, सॉरी पावर कितना दिया हुआ है, जो डिलीवर करता है इंजन वो है 30 किलोवाट। 30 किलोवाट पावर डिलीवर होती है, ध्यान रखना। रेजिस्टिव फोर्स कितना है, सरफेस की वजह से फ्रिक्शनल फोर्स जो है वो आपको 750 दिया हुआ है। तो देखो यहाँ पर 750 का तो फ्रिक्शन दिया हुआ है, ये काइनेटिक फ्रिक्शन है क्योंकि मोशन वाली कंडीशन है ना। यहां से एफ फोर्स कुछ लगा होगा, ये बोल रहे हैं मैक्सिमम कितना एक्सेलरेशन दिया जा सकता है, 30 किलोवाट इसकी पावर है। तो यहां पर 30 किलोवाट को मैं ऐसे लिखूंगा, power is F into V. तो जब उसकी स्पीड आपको 30 गिवन है तो फोर्स कितना हो जाएगा, 30 किलो को लिखो 1000 और वी कितना है 30, तो इससे वी एफ नेट, ध्यान रखना ये एफ नेट होता है, तो एफ नेट कितना आ जाएगा 1000। एफ नेट 1000 है तो एफ नेट को अब मैं क्या लिखूंगा, इसका मतलब F minus kinetic friction is 1000। तो सॉरी पावर जो डिलीवर करी इंजन ने वो इतनी है ना, तो ये पावर जो है वो इस फोर्स की पावर, इंजन का जो फोर्स लग रहा है, तो ये एक्चुअली अपने पास एफ फोर्स है, तो एफ कितना आ जाएगा 1000। तो अब इस केस में मेरे पास जो एक्सेलरेशन बचेगा वो एक्सेलरेशन कितना आएगा, एक्सेलरेशन आएगा F net divide by mass. F net क्या हो जाएगा मेरे पास, एफ माइनस काइनेटिक फ्रिक्शन। भाई ये वो फोर्स वही है जो इंजन ने लगाया, तो इंजन का जो फोर्स है वो अपन निकाल लिया, अपन ने पावर पता है, स्पीड पता है, तो इस इंजन का force 1000 newton divide by mass किया, तो मास किया तो एफ कितना था मेरे पास 1000 माइनस 750 डिवाइड बाय कितना मास है 1250, तो 250 डिवाइड बाय 1250, तो ये आ जाएगा 1/5 क्या metre per second square, metre per second square acceleration. तो ये आ जाएगा मेरे पास 1/5 metre per second square, 34 का आंसर। ओके बच्चों, इसके बाद आता है अपना 35। 35 में इन्होंने क्या बोला अपन को, एक बॉडी को प्रोजेक्ट किया vertically from the earth reaches to height equals to radius of earth. चलो एक ऑब्जेक्ट को अपन ऊपर फेंकते हैं यहां से, तो ये रेडियस ऑफ अर्थ जितनी हाइट तक जाती है। अच्छी बात है, इतना तेज फेंका आपने। अब ये बोल रहे हैं power exerted by gravitational force. देखो पावर का, इंस्टेंटेनियस पावर का फॉर्मूला क्या होता है, पावर का फॉर्मूला होता है एफ डॉट वी। जब ये बॉल ऊपर जा रही है उसकी स्पीड मैक्सिमम है, है ना। लेकिन इस इंस्टेंट पे ग्रेविटेशनल फोर्स किधर लग रहा है, ग्रेविटेशनल फोर्स mg लग रहा है नीचे, ठीक है। तो पावर की वैल्यू तो आएगी लेकिन वो नेगेटिव में आएगी, ग्रेविटेशनल फोर्स रोकने का काम कर रहा है। जब यही बॉल जब नीचे आएगी वापस, तो जब यही बॉल नीचे आएगी तो उतनी स्पीड से टकराएगी ना, तो इसकी स्पीड तो उतनी आ जाएगी, v जो है वो आएगा तो उतना ही, और साथ में जो फोर्स है इसमें वो mg इधर आ जाएगा, और जो टॉप पॉइंट है, टॉप पॉइंट पे v कितना हो जाएगा, जीरो। तो टॉप पॉइंट, अब देखो यहाँ पे ग्रेटेस्ट पावर कब होगी, सबसे पहले आप जब इनिशियल पावर निकालोगे, पावर इनिशियल कितना हो जाएगा, एफ डॉट वी, तो ये हो जाएगा M G into V cos 180, तो ये आएगा minus of M G V. फिर पावर जो फाइनल आएगी वो आएगी F dot V M G V cos zero degree, तो ये पावर कितनी आ जाएगी मेरे पास, एम जी वी प्लस में। अब ग्रेटेस्ट पावर देखो, जैसे जैसे ये ऑब्जेक्ट ऊपर जाएगा ना, ऑब्जेक्ट ऊपर जाने से वेलोसिटी भी कम होगी, जी की वैल्यू भी कम होगी, तो इसका मतलब ओवरऑल इन दोनों का प्रोडक्ट की वैल्यू कम होगी। मतलब पावर यहां पर मिनिमम है। जब अपन ने फेंका तो शुरुआत में तो पावर क्या है, मिनिमम, तो पहले minus M G V power है, जब ऑब्जेक्ट मैक्सिमम हाइट पे जाएगा पावर जीरो हो जाएगी, फिर जब ऑब्जेक्ट नीचे आएगा पावर हो जाएगी प्लस एम जी वी. तो पावर की, जो पावर जो है वो कंटिन्यूअसली इंक्रीज हो रही है, देखा जाए तो माइनस से प्लस की तरफ जाना को इंक्रीमेंट बोलते हैं। अब इन्होंने बोला है कि ग्रेटेस्ट पावर कब होगी ग्रेविटेशनल फोर्स की, कब होगी, जब वो वापस जमीन पे टकराने वाला होगा। तो at the instant just before the body is projected, just after body is projected, ना ये तो मिनिमम पावर है, इस केस में तो मिनिमम होगी। हाईएस्ट पॉइंट पे क्या होगी, हाईएस्ट पॉइंट पे जीरो होगी। Instant just before body hit the earth, तो बॉडी जब वापस अर्थ पे टकराने वाली तब पावर कितनी, एमजीवी, ये बात सही है। कांस्टेंट, कांस्टेंट तो सवाल ही नहीं है क्योंकि स्पीड तो चेंज हो ही रही है ना। तो अपना यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा बेटा, तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, पृथ्वी पर टकराने से ठीक पहले के क्षण पर, है ना। मतलब जब आप किसी बॉल को ऐसे उछालते हो ना और वो बॉल वापस आपकी खोपड़ी पड़ती है तो बहुत मैक्सिमम पावर से पड़ेगी वो आपको, है ना, तो लगता भी हो तो खैर, है ना। चलो इसके बाद अपन आ जाते हैं अपने 35 के बाद 36वें क्वेश्चन पे। 36वें क्वेश्चन में आपको शक्ति पूछा है, तो शक्ति क्या होता है, एफ डॉट वी, तो यहां तो सिंपल डॉट प्रोडक्ट कर दूं, four I plus J minus two K, V हो जाएगा two I plus two J थ्री के। तो चार और दो आठ, एक और दो दो, माइनस दो और तीन, तो आठ दो दस माइनस छः बराबर चार वाट। तो चार वाट क्या हो जाएगी इस केस में पावर। ये अपना था क्वेश्चन नंबर छत्तीस। ओके बच्चों, इजी क्वेश्चन था ये तो, लड्डू है ना, एग्जाम में कुछ लड्डू आता है कुछ हलवा आता है, है ना, और NEET में तो वैसे हलवा लड्डू इसी रेंज की चीजें आती है, है ना, कड़वी चीजें, करेला कभी आते ही नहीं एग्जाम में, है ना, NEET में तो। चलो, for the automatic gun a mass fire 360 bullet per minute, एक मिनट में 360 राउंड फायर हो रहे हैं ना, विद स्पीड दिस, हर एक का वेट इतना है, पावर ऑफ गन बताओ। चलो बताते हैं पावर ऑफ गन। पावर क्या हो जाएगा, work done by time. Work done, देखो जितना भी गन ने वर्क किया वो सारा का सारा बुलेट को मिल रहा है हाफ एम वी स्क्वायर की टर्म्स में, तो हाफ एम वी स्क्वायर ऐसी मान लिया एन बुलेट फायर हुई होगी डिवाइड बाय टाइम। चलो एन बुलेट अब आपको कितना दिया हुआ है, एन बाई टी आपको दिया हुआ है 360 बुलेट 60 सेकंड में, हाफ मास दिया हुआ है 20 डिवाइड बाई 1000, ग्राम को केजी में कन्वर्ट करना होता है, है ना। उसके बाद वी 360 को आपको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना होगा, तो फाइव बाई टेन से मल्टीप्लाई कर दो, उसका स्क्वायर कर दो। चलो ये कितनी बार कटेगा, 6 बार, है ना, और ये 0 से 0 उड़ेगी, इधर 2 से 2 उड़ेगा, ठीक है, 100 बार बच गया। 18 से कितनी बार कटेगा, अठारह दो छत्तीस, दो, बीस पंजे सौ का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 100 का स्क्वायर हो जाएगा मेरे पास 10,000, तो ये आ जाएगा छः बटा सौ, सौ का स्क्वायर से ये 100 उड़ा दो, कितना आएगा बेटा 600 वाट। 600 वाट मेरा आंसर आ गया, first option is correct. Okay बेटा, तो यहाँ पर ये आपका ऑप्शन बन गया, है ना। नोट करें बच्चों इसको। बच्चों अगला 38 क्वेश्चन हमारे सामने है, जिसमें आपको एक बल द्वारा कार्य विस्थापन दिया है और आपको कार्य पावर पूछा है। तो पावर क्या होता है बेटा, वर्क डन बाय टाइम। और वर्क कैसे निकालते हैं, वर्क पता करने का जो सबसे बेसिक लड्डू फॉर्मूला वो है एफ डॉट एस, है ना। एफ क्या है, टू आई थ्री जे। अब आप बताओ ये क्वेश्चन कौन सी कैटेगरी का है, लड्डू या हलवा? मैं दोनों में से कोई मान लो, जिसको जो पसंद हो मान लो। Three I four J five K, और डिवाइड बाय टाइम। टाइम कितना है? टाइम है चार सेकंड। चलो डॉट प्रोडक्ट करना तो आपको अब बिल्कुल बच्चों का खेल लगता होगा। दो और तीन, यह आ जाएगा तीन और चार, और यह आ जाएगा चार और पाँच का मल्टीपल डिवाइड बाय फोर। दो तीन छः, छः बारह बीस डिवाइड बाय चार, तो ये कितना हो जाएगा बेटा? थर्टी एट, तीस बारह बत्तीस छः अड़तीस, अड़तीस बटा चार, अड़तीस बटा चार होता है नौ पॉइंट पाँच, तो नौ पॉइंट पाँच वाट पावर, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ओके बेटा, इसके बाद आता है थर्टी नाइन। थर्टी नाइन क्वेश्चन में दो स्टोन है एम और टू एम के, जिनको घुमा रहे हैं अपन हॉरिजॉन्टल सर्किल में, heavier one at radius R by two और lighter one at radius R. तो एक तो है आर बाई टू पे, भारी वाला आर बाई टू पे, तो ये आर बाई टू रख दो, और ये रेडियस are पे घूम रहा है हल्के वाला। The tangential speed of lighter stone is n times. अच्छा एक साथ नहीं घूम रहे, अलग अलग घूम रहे हैं। ओके, ये एक रस्सी से नहीं बंधे, अलग अलग घूम रहे हैं, तो इसका तो सर्किल ये बनेगा और दूसरा वाला जो आर डिस्टेंस पे घूम रहा है उसका सर्किल कुछ ऐसा बनेगा। अब ये बोल रहे हैं कि ये दोनों जो हैं वो same tangential speed of lighter stone in n times the value of heavier stone. तो हेवियर की स्पीड अगर मैं v मान लेता हूं तो इसकी कितनी है बेटा, इसकी है n इंटू we. अब ये बोल रहे हैं कि ये सेम इन पे सेंट्रीपिटल फोर्स लग रहा है, तो सेम सेंट्रीपिटल फोर्स लगने का मतलब ये हुआ कि F1 equals to F2। F1 उसको मान रहा हूं छोटे वाले को, बड़े वाले को, two M V square R by two M N V square R. अब देखो क्या क्या उड़ेगा, आर से आर उड़ा, एम से एम उड़ा, इधर आ जाएगा चार वी स्क्वायर बराबर एन स्क्वायर वी स्क्वायर से वी स्क्वायर उड़ा दो, एन कितना बचेगा टू, तो एन की वैल्यू टू। मेरा ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा इस केस में, थर्टी नाइन में टू करेक्ट हो जाएगा। ओके बेटा, फोर्टी पे आ जाते हैं। फोर्टी मैंने बोला है कि length of second hand of stop clock is तीन सेंटीमीटर, एंगुलर वेलोसिटी बताना है। यार सेकेंड हैंड की वेलोसिटी, सेकेंड वाला जो कांटा होता है वो एक राउंड कितने टाइम में पूरा करता है भाई? एक राउंड का मतलब टू पाई रेडियन पूरा करने में उसको साठ सेकंड लगते हैं, तो उसकी जो स्पीड आएगी रेडियन पर सेकंड में वो कितनी आ जाएगी, पाई बाई थर्टी। पाई कितना होता है three point one four divide by three. चलो डिवाइड करो तीन से, इसको तीस से डिवाइड करना होगी तो ये हो जाएगा point three one four divide by three, तो पॉइंट लगा दो। अब तीन से कितनी बार कट जाएगा एक, चौदह का मतलब कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा मेरे पास जीरो और लगभग कितना आ जाएगा तीन चार, तो पॉइंट एक जीरो चार जैसा कुछ ऑप्शन बन रहा है क्या? तो मेरा फोर्थ ऑप्शन बन रहा है, पर एक बार लीनियर वेलोसिटी निकाल लेते हैं। V कितना हो जाएगा? V हो जाएगा ओमेगा इंटू आर, ये आर मतलब लेंथ है और ओमेगा इसकी स्पीड है, तो टिप की स्पीड बतानी है। ओमेगा हो जाएगा मेरे पास point one zero four radian per second है, और यहाँ देखो आंसर सारे मीटर पर सेकंड में, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा फिर, तो लगभग ये आएगा मेरे पास दस का तीस और बारह, तो एक सौ चार का तीन हो जाएगा तीन सौ बारह डिवाइड बाय सौ, तो लगभग आएगा point zero zero three one two या थ्री वन फोर जो भी आ रहा है, है ना। तो point zero zero three one four ये आ जाएगा अपना, मतलब ये थोड़ा सा और आगे आएगा, फोर के आगे कुछ और भी आएगा, तो अप्रोक्सीमेशन अपना ही आ गया फोर्थ ऑप्शन। तो fourth option is correct. Okay बेटा, तो फोर्टी का फोर्थ। फिर नेक्स्ट आता है मेरे पास फोर्टी वन। फोर्टी में बोलेगी एक स्टोन को टाइट किया to the end of one metre long string is whirled in horizontal circle with constant speed this. बाईस रिवोल्यूशन कंप्लीट करता है चौवालीस सेकंड में। बाईस चक्कर में टाइम कितना लगा? चौवालीस सेकंड। तो एक चक्कर में कितना टाइम लगेगा? बाईस चक्कर में चौवालीस सेकंड लगे हैं, तो एक चक्कर में लगेगा चौवालीस बटा बाईस, मतलब कि दो सेकंड। तो इसका टाइम पीरियड आ गया, ठीक है। त्वरण का परिमाण व दिशा बताना आपको, magnitude of direction and acceleration. तो देखो इसमें टी अगर मुझे पता है तो ओमेगा भी तो पता है, क्या होता है? टू पाई बाई टी होता है। टू पाई बाई टू यानी कि पाई रेडियन पर सेकंड क्या आ जाएगा इसमें, ओमेगा। अब इसका जो एक्सेलरेशन है, देखो यहाँ पे कांस्टेंट स्पीड है ना, स्पीड कांस्टेंट देने का मतलब ये हुआ, कांस्टेंट स्पीड का मतलब एटी कितना हो जाएगा, जीरो। एसी कैसे निकालूंगा मैं, omega square into R. Omega यानी कि पाई का स्क्वायर इंटू आर कितना है बेटा, वन मीटर लंबी रस्सी है ना, ये इस तरह से घुमा रहे अपन, ये वन मीटर लंबी रस्सी से एक ऑब्जेक्ट बांध दिया, ठीक है। तो एसी कितना आ जाएगा इस केस में, पाई स्क्वायर। क्या पूछा इन्होंने, what is the magnitude, magnitude है pi metre per second square, तो सब में ये गलत हो गया। डायरेक्शन क्या है, along the radius towards the centre होती है सेंटीमीटर फोर्स की डायरेक्शन, तो along the radius towards the centre है ना, टेंजेंट की तरफ तो होती नहीं है ना, तो गलत हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन तो, है ना। तो अपना यहां पर आ जाएगा थर्ड ऑप्शन करेक्ट फोर्टी वन का। ओके, 42 में car of mass 80 800 kg move in a circular track of radius 40 meter. If the coefficient of friction is 0.5, the maximum velocity with which the car can move. यहाँ पे कार जिसका मास 800 किलो है सर्कुलर ट्रैक में मूव कर रहा है, रेडियस इसकी 40 है, तो मैक्सिमम वेलोसिटी देखो v कितना होता है, म्यू आर जी होता है, है ना भाई। V maximum जो है वो म्यू आर जी हो या उससे कम हो सेफ मोशन के लिए। तो यहाँ पर आपको म्यू की वैल्यू दी गई है पॉइंट पाँच यानी कि एक बटा दो, आर का मान 40, जी का मान 10, ये कितना आएगा, ये आएगा रूट दो सौ। अच्छा उसने आंसर अप्रोक्सीमेट पूछा है, है ना, वेलोसिटी अप्रोक्सीमेट में पूछी ना, तो एक सौ छियानवे, वन नाइनटी सिक्स का स्क्वायर रूट होता है चौदह, चौदह से थोड़ा सा ज्यादा आएगा, तो ये मान लो लगभग 14.1 आ रहा होगा मान लो, है ना। तो अपना अप्रोक्सीमेशन में आंसर क्या बन जाएगा, बाकी ऑप्शन सारे दूर दूर हैं, तो मेरा 14 जो है वो पॉसिबल है मैक्सिमम वेलोसिटी, है ना। ठीक है, लगभग मैं आंसर बताना है तो कोई दिक्कत ही नहीं है। ओके बेटा, तो ये इसका 14 अपना ऑप्शन हो गया। आते हैं 43 पे। 43 में string break if tension exceeds 10 newton, है ना, 10 न्यूटन से ज्यादा टेंशन रस्सी सहन नहीं कर सकती, और located in horizontal, rotated in horizontal circle, तो मैक्सिमम स्पीड कितनी हो। देखो बेटा वापस वही कंसेप्ट है, इन्होंने ओमेगा पूछा है, देखो मैक्सिमम एंगुलर स्पीड पूछी है ना, <clears throat> तो इस केस में जो टेंशन है वही तो सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करता है, ठीक है, इस मास को। तो जो टेंशन है वो लेस देन इक्वल्स टू होना चाहिए 10 न्यूटन से। टेंशन ही सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रहा है, तो tension equals to M omega square R, इसका मतलब M omega square R less than होना चाहिए 10 से। एम कितना है 250 को किलो, अ, किलो में कन्वर्ट करोगे तो 1/4। ओमेगा पूछा है, आर की वैल्यू कितनी है, 10 सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर लो, 10/100, तो ये कितना आएगा, ये एक जीरो कटेगा, ये 4 बार कटेगा, तो ओमेगा स्क्वायर is 40 into दस, चार सौ, मतलब omega less than equals to 20। तो मेरा ऑप्शन कौन सा हो गया बेटा, मैक्सिमम स्पीड हो जाएगी 20 मीटर रेडियन पर सेकेंड, है ना, ये इसकी मैक्सिमम वेलोसिटी हो जाएगी। ओके बेटा, फिर इसके बाद आता है मेरे पास 44, car travel with speed v along the frictionless banked circular track. Frictionless मतलब फ्रिक्शन फ्रिक्शन नहीं इसमें, है ना, तो the required angle of banking so that car does not skid, car नहीं फिसले उसके लिए बैंकिंग एंगल कितना होना चाहिए। तो देखो बेटा यहाँ पर बैंकिंग के केस में टेन थीटा होता है V square upon R G, है ना। कंसेप्ट में इसका बताता हूँ, ये मान लो बैंकिंग है, ये गाड़ी है, तो इसका जो नॉर्मल है और ये एम जी है, मान लो बैंकिंग एंगल थीटा है तो नॉर्मल भी थीटा झुका होगा, तो एन कॉस थीटा तो बैलेंस करेगा एम जी को, और एन साइन थीटा क्या प्रदान करेगा, सेंट्रीपिटल फोर्स। तो एन साइन थीटा बराबर M V square by R है ना, तो एन साइन थीटा तो हो जाएगा एम वी स्क्वायर बटा आर, और एन कॉस थीटा हो जाएगा एम जी। दोनों इक्वेशन को डिवाइड करोगे ना तो एन से एन कटेगा, टेन थीटा बराबर V square upon R G, तो थीटा क्या हो जाएगा tan inverse V square upon R G. 44 का फर्स्ट ऑप्शन, एकदम थ्योरेटिकल क्वेश्चन, लड्डू हलवा जो भी बोलो। आते हैं हम 45 पे। 45 में आपको वेलोसिटी दिया हुआ है, पूछी है, और ओमेगा दिया हुआ है। वेलोसिटी, ओमेगा और आर का रिलेशन क्या होता है बच्चों, सिंपल सा क्रॉस प्रोडक्ट का formula, v equals to omega cross R. Omega cross R, चलो क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं, आई जे, ये आई जे के। ओमेगा में कौन कौन है, तीन माइनस चार और एक। आर में कौन है, पांच माइनस छह और प्लस छह, ठीक है। अब हमें क्रॉस प्रोडक्ट देखो, ये मैट्रिक्स ये जो डिटर्मिनेंट वाला मेथड है, है ना, इससे कर रहा हूं मैं। तो छह चौक चौबीस, इसको थोड़ा सा मिटाते हैं। आई की वैल्यू क्या रहेगी, छह चौक चौबीस माइनस ऑफ माइनस सिक्स, ये तो आ जाएगा आई केप में। तो आई केप में तो आना चाहिए मेरे पास माइनस अठारह, एक ही ऑप्शन में माइनस अठारह दिख रहा है सेकंड ऑप्शन में, तो क्या आगे करेंगे अपन? वैसे तो देखो सेकंड ऑप्शन दिख ही गया तो कोई दिक्कत ही नहीं है, डायरेक्ट टिक कर दो, पूरा सॉल्व मत करो, पर चलो कर लेते हैं ना, हो सकता है वो माइनस अठारह दो तीन ऑप्शन में डाल दे। तो अब जे केप में देखो क्या करेंगे, वन इंटू फाइव, तो वन इंटू फाइव कितना हो जाएगा, फाइव माइनस तीन इंटू छः अठारह, और के केप में क्या करूंगा मैं, तीन इंटू माइनस छः माइनस अठारह माइनस ऑफ माइनस बीस, तो ये हो जाएगा माइनस अठारह आई केप माइनस तेरह जे केप, ट्वेंटी और अठारह टू के केप। क्या ऐसा ऑप्शन दिख रहा है क्या अपन को? बिल्कुल दिख रहा है, एक ऑप्शन है सेकंड वाला, तो इजीली अपना 45 का थर्ड आ गया, है ना। चलो 46 पे आते हैं। 46 में cyclist riding on riding the bicycle at a speed this on a circular road of radius this without skidding, तो इसका इंक्लाइनेशन कितना होना चाहिए वर्टिकल से। तो देखो साइक्लिस्ट जो है टेन थीटा इंक्लाइनेशन वाला केस बताया था ना, वी स्क्वायर बटा आर जी, ठीक है। अब यहाँ पर ये साइक्लिस्ट जब मुड़ेगा तो टेन थीटा इसका इतना बनेगा, तो टेन थीटा कितना हो जाएगा, इसमें टेन थीटा ही पूछा है, वी स्क्वायर की वैल्यू चौदह रूट तीन का स्क्वायर, are कितना लूं मैं ट्वेंटी रूट तीन, जी की वैल्यू कितनी लूं नाइन पॉइंट एट, चौदह का स्क्वायर कितना होता है? वन नाइनटी सिक्स, रूट तीन का स्क्वायर तीन, बीस, रूट तीन, nine point eight. Nine point eight और बीस तो मिला करके कट जाएगा, वन नाइनटी सिक्स बचेगा रूट तीन। तो टेन थीटा में रूट तीन कब आता है? जब थीटा साठ हो। फोर्थ ऑप्शन करेक्ट। तो ये हो गया मेरा फोर्थ ऑप्शन फोर्टी सिक्स का। ओके बेटा, फिर इसके बाद आता अपना फोर्टी सेवन क्वेश्चन। फोर्टी सेवन क्वेश्चन भी एक डिफरेंशिएशन का लल्लू सा फॉर्मूला इसमें लगाना आपको, है ना। एंगुलर वेलोस एक्सेलरेशन पूछा है, ओमेगा क्या होता है? D theta by D T, तो जीरो, थीटा वन टी का वन और थीटा टू टी स्क्वायर का टू टी। फिर अल्फा क्या हो जाएगा? डी ओमेगा बटा डी टी, डी ओमेगा बटा डी टी क्या हो जाएगा मेरे पास ये, तो थीटा जो भाई जीरो का जीरो हो गया, थीटा वन का भी जीरो हो गया, और थीटा टू टू टी का वन, तो अल्फा हो जाएगा मेरे पास टू थीटा टू। तो मेरा option will be fourth option. Okay बच्चों, तो यहां पर अपना चौथा ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। फोर्टी एट पे आते हैं। फोर्टी एट में can filled with water is revolved in vertical circle, water does not fall down, तो टाइम पीरियड कितना होना चाहिए? देखो पानी से भरी बाल्टी में आप उसको रस्सी से, से पूरा घुमा रहे हो, ये बाल्टी है ना। अब जब बाल्टी से इस पोजीशन में तब तो कोई दिक्कत नहीं, पानी इसमें भरा रहेगा, लेकिन जब बाल्टी घूमते घूमते इसे उल्टी होगी ना, अब इसमें जो पानी अंदर भरा हुआ है, ये अंदर जो पानी भरा हुआ है, इसको गिरने से कौन बचाएगा? देखो इसका एमजी जो है ना, वो एमजी इसके लिए विलेन का काम कर रहा है, एमजी इसको गिराने का काम कर रहा है। तो इसको, अच्छा इसने बोल दिया कि आप कांस्टेंट स्पीड से इसमें घुमा रहे हो ना, मतलब कांस्टेंट स्पीड से घुमा रहे हो तो टाइम पीरियड कितना है? तो इस केस में ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो है वो एफ आपको बताना है, तो एफ इस केस में हो जाएगा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, वो क्या बैलेंस करेगा, इसके एमजी को बैलेंस करेगा। तो एम ओमेगा स्क्वायर आर जो है वो ज्यादा होना चाहिए एमजी से, या जस्ट इक्वल भी हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है ना, तो अपन यहाँ जस्ट इक्वल कर देंगे ना तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब इस केस में एम से तो एम काट दो, तो ओमेगा हो जाएगा मेरे पास जी बटा आर, हो गया जी बटा आर। तो जी की वैल्यू कितनी रखूं, दस, और यहाँ आर कितना है मेरे पास, आर है चार मीटर। तो ओमेगा, अब यहां पर ओमेगा को मैं लिखूंगा टू पाई बाई टी, बराबर दस बटा चार। तो पाई स्क्वायर को कितना टेन बोला ना, तो रूट टेन कितना हो जाएगा पाई, तो इसको मैं पाई बाई टेन टू ही लिख देता हूँ, इसको मैं लिखूंगा पाई बाई टू लिख दिया, पाई से पाई खत्म। इसका मतलब टाइम पीरियड जो है वो लेस देन होना चाहिए फोर के, या फोर सेकेंड तक भी चल जाएगा ना। तो जो इसमें मैक्सिमम टाइम पीरियड आ जाएगा वो आ जाएगा फोर सेकेंड, फोर्टी एट का फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, है ना। तो फोर्टी एट का फोर्थ करेक्ट हो गया इस केस में। ओके बच्चों, फोर्थ ऑप्शन आ गया अपना। आता है अगला forty ninth question. Forty ninth question में आपको क्या दिया है, पार्टिकल जो है वो सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है, रेडियस आपको थर्टी सेंटीमीटर गिवन है, स्पीड आपको दिया हुआ है टू टी, है ना। तो स्पीड जो है वो टू टी है, तो ए टी कैसे निकालते हैं बेटा, D V by D T two T one two. तीन सेकंड बाद वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, वेलोसिटी टी इक्वल्स टू थ्री पे होगी मेरे पास टू इंटू तीन यानी कि छः। एसी कैसे निकालोगे, एसी होता है we square बटा आर, सिक्स का स्क्वायर बटा थर्टी बटा हंड्रेड, क्योंकि सेंटीमीटर को मीटर में भी तो कन्वर्ट करना होगा ना। थर्टी सिक्स इंटू हंड्रेड बटा थर्टी, छः से कटेगा पाँच बार, छः से कटेगा छः बार, पाँच से कटेगा बीस बार, तो आएगा वन ट्वेंटी। तो वन ट्वेंटी तो क्या है बेटा, तीन सेकंड पे स्क्वायर किया अपन ने तो तीन दो छः का स्क्वायर छत्तीस, R V square by R यहाँ पर ए सी, तो ए सी हो जाएगा वन ट्वेंटी और टू, तो वन ट्वेंटी और टू मेरा ऑप्शन हो जाएगा थर्ड ऑप्शन करेक्ट। तो फोर्टी नाइन का अपना थर्ड ऑप्शन यहाँ करेक्ट है। ओके, फिर इसके बाद आता है फिफ्टी। फिफ्टी में आपको दिया है कि एक ऊर्ध्वाधर तल में वृद्धि, वृत्ति गति कर रहा है, है ना, और रस्सी ऊर्ध्वाधर से निचली स्थिति से साठ व तीस के कोण बनाए तो रस्सी में तनाव कितना होगा। देखो जब यहां पर निचली स्थिति से जब आपको कोण मान लेते हैं कोई थीटा हो, है ना, तो इस केस में हमें पता है कि सबसे लोएस्ट पोजीशन में थी, टी बॉटम पे कितना होता है सिक्स एम जी, टॉप पॉइंट पे टी कितना होता है जीरो। मतलब जैसे जैसे आप थीटा बढ़ाओगे, है ना, जैसे जैसे थीटा बढ़ेगा टेंशन घटेगा। हमें खाली रिलेशन ही तो पूछा है, तो खाली इतना से काम चल रहा है अपना। तो यहाँ पर थीटा ज्यादा किसका है, सिक्सटी वाले का थीटा ज्यादा है ना, इसका मतलब थीटा वन, थीटा वन कितना है थर्टी, थीटा टू कितना है सिक्सटी। तो हमें पता है कि थीटा वन कम है थीटा टू से, तो जहां थीटा कम है वहां टेंशन ज्यादा है, इसका मतलब टी वन ज्यादा होगा टी टू से, तो टी वन ज्यादा होगा टी टू से, मेरा थर्ड ऑप्शन फिफ्टी का करेक्ट हो जाएगा। ओके बच्चों, फिफ्टी वन पे आते हैं। फिफ्टी वन में ये बोल रहे हैं कि टेन केजी का कोई कण है जो कि छह पॉइंट चार सेंटीमीटर लंबे त्रिज्या के वृत्त में किसी नियत स्पर्श रेखी त्वरण से गति कर रहा है, कांस्टेंट टेंजेंशियल एक्सेलरेशन है। What is the magnitude of tangential acceleration is kinetic energy of particle becomes equals to this by the end of second revolution. देखो दो चक्कर के बाद है ना, एक चक्कर फिर एक और चक्कर, ऐसे दो चक्कर जब इसने पूरे किए तो दो चक्कर में कितना डिस्प्लेसमेंट कवर किया, टू पाई are की डिस्टेंस कवर करी ना इसने, है ना। अब देखो यहाँ पे कई लोग क्या करते हैं, डिस्प्लेसमेंट को जीरो कर देते हैं, जो कि गलत है। क्यों? क्योंकि जो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन है, देखो पार्टिकल अगर ऐसे घूम रहा है तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन हमेशा डिस्प्लेसमेंट वेक्टर, जो छोटा सा डिस्प्लेसमेंट वेक्टर आप बनाओगे, जैसे मान लो पार्टिकल इतना सा डिस्प्लेसमेंट कवर कर रहा है, तो ध्यान रखना टेंजेंशियल वेक्टर भी उसी एक्सेलरेशन का जो वेक्टर है वो उसके पैरेलल ही रहता है। जब डिस्प्लेसमेंट इधर है तो भी टेंजेंशियल एक्सेलरेशन का वेक्टर पैरेलल होता है। इसका मतलब यहाँ पे आप जो सेकंड इक्वेशन काम में लोगे या फर्स्ट इक्वेशन काम में लोगे वो ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है ना। अब इसने काइनेटिक एनर्जी अपन को दे दी, तो काइनेटिक एनर्जी क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर। तो काइनेटिक एनर्जी दी है eight into ten power minus four, half mass दिया हुआ है टेन ग्राम को केजी में कन्वर्ट कर लो, वी स्क्वायर। तो ये कितना हो जाएगा, वी स्क्वायर हो जाएगा मेरे पास सोलह ten to the power minus four divide by ten to the power minus two, तो ये हो जाएगा मेरे पास v की वैल्यू। तो ये v कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सोलह ten to the power minus two, तो चार into ten power minus one, point four तो वेलोसिटी हो जाएगी। ये पॉइंट फोर वेलोसिटी ध्यान रखना कितने चक्कर के बाद है, दो चक्कर के बाद। तो आपको जब सेकंड इक्वेशन अपन काम में लेंगे U square plus two A S, ये ए टी लिख देना और एस लिख दो। कितनी वेलोसिटी हुई बेटा, पॉइंट फोर का स्क्वायर। इनिशियल जो है वो जीरो था, है ना, तो ये जो है वो इनिशियल स्पीड जीरो से, देखो स्पीड हमेशा अगर आप ना दिया जाए इनिशियल स्पीड तो आपको जीरो ही मानना है इस केस में, है ना। अब इस केस में टू एटी कितना दिया हुआ है इस केस में ये बताना है, और एस कितना दिया है, एस हो जाएगा फोर पाई आर, तो फोर पाई आर की वैल्यू कितनी है सिक्स पॉइंट फोर, ten to the power minus two, है ना। तो ये हो जाएगा four pi six point four ten to the power minus two. Okay, तो अब इसको आप सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा सोलह ten to the power minus two divide by चार दो आठ pi six point four ten to the power minus two, है ना। तो काटते हैं, चलो आठ से कटेगा दो बार, तो ये आ जाएगा मेरे पास। देखो six point four into pi, six point four और पाई की वैल्यू होती है थ्री पॉइंट वन फोर, तो लगभग ये सॉल्व करने पे बीस के आसपास बनेगा। टेन पावर माइनस टू से तो ये कट गया, तो ये बनेगा लगभग टू बाई ट्वेंटी, यानी कि ये बनेगा पॉइंट वन का वैल्यू। तो इसकी वैल्यू आ जाएगी पॉइंट वन। अप्रोक्सीमेशन कर लेना कैलकुलेशन में, क्योंकि बाकी ऑप्शन सारे दूर दूर आपके, है ना। तो आपका फिफ्टी वन का कौन सा ऑप्शन हो जाएगा इस केस में? फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा पॉइंट वन वाला। ओके बेटा, फिर फिफ्टी टू की बात करते हैं। फिफ्टी टू में आपको एक फोर्स दिया हुआ है और आपको इसमें एनर्जी पूछी है। देखो एनर्जी क्या हो जाएगा, minus F dot D X minus of K X dot D X minus of K X square by two, तो ये minus K X square by two. अब देखो एक्स स्क्वायर मतलब पैराबोला, माइनस मतलब एनर्जी हमेशा नेगेटिव आएगी, तो ये पॉजिटिव वाले ग्राफ, देखो बाकी तीनों ग्राफ कभी ना कभी तो पॉजिटिव हो ही रहे हैं, पॉजिटिव तो कभी हो ही नहीं सकती एनर्जी। क्यों? क्योंकि एक्स अगर आप नेगेटिव भी लोगे तो भी एक्स का स्क्वायर तो पॉजिटिव आएगा ना, तो इस केस में मेरे पास फर्स्ट ऑप्शन जो है वो करेक्ट बन जाएगा। ओके बच्चों, फिफ्टी टू का फर्स्ट। फिर आता है फिफ्टी थ्री। फिफ्टी थ्री में आपको एक से लेकर के पांच तक वर्क डन बताना है। देखो ये जो एरिया है एक से पांच तक, ये एरिया क्या हो जाएगा, वर्क डन, ठीक है। तो एक से पांच तक का वर्क बताने के लिए मैं एरिया काम में ले लूं। एरिया क्या हो जाएगा इस केस में, देखो ये स्क्वायर का एरिया कितना हो जाएगा, दस इंटू एक, ये वाले मतलब ये रेक्टेंगल का एरिया, ये वाला भी रेक्टेंगल है, पांच इंटू एक, ये वाले का एरिया माइनस पांच इंटू एक, और ये हो जाएगा हाफ इंटू एक इंटू टेन, तो ये एरिया आएगा पांच, है ना। अब देखो टोटल एरिया लिखो तो दस प्लस पांच माइनस पांच प्लस पांच, तो ये खत्म, कितना आ रहा है पंद्रह, पंद्रह जूल आ जाएगा वर्क इस केस में। सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे एरिया अंडर ग्राफ कैलकुलेट करना है, प्लस वाले को प्लस लिखना है, माइनस वाले को माइनस लिखना है। ओके बच्चों, फिर आता है फिफ्टी फोर।
54 में ये बोल रहे हैं कि तीन अलग-अलग रास्ते से अपन ए से बी में लेके आ रहे हैं, है ना, ग्रेविटेशनल फील्ड में, है ना। तो यहाँ पर गुरुत्वीय क्षेत्र, जो हमें पता है कि गुरुत्वीय क्षेत्र या ग्रेविटेशनल फील्ड एक कंजर्वेटिव फील्ड होता है, तो चाहे आप किसी भी रास्ते से लेके आओ वर्क डन तो सेम होगा ना, तो W one, W two, W three same आ जाएंगे, है ना। फिर वो इनिशियल और फाइनल पोजीशन सेम होनी चाहिए बस, मतलब तीनों केस में इनिशियल फाइनल पोजीशन तो सेम ही है, तो चाहे आप रास्ता एक से आओ, दूसरे से आओ, तीसरे से आओ, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वर्क डन सेम आएगा। ओके बेटा, तो 54 का यहाँ मेरा ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन, जिसमें तीनों वर्क सेम दिए गए। ओके, इसके बाद आता अपना 55। 55 में, 55 में बोल रहा है कि इसमें डिस्टेंस बताना है, पावर जो है वो कांस्टेंट है, तो पी नॉट कांस्टेंट दिया हुआ है, पावर, पावर क्या होता है, F into V, P naught, है ना। अब यहाँ आपको डिस्टेंस टाइम के साथ बताना है, तो सबसे पहले इसको लिखो एम डी वी बटा डी टी, भाई फोर्स को ऐसे तो लिखोगे आप, V is P not, तो V dot D V P naught बटा एम डी टी, इंटीग्रेट कर दो तो ये आ जाएगा वी स्क्वायर बाई टू, है ना। तो इससे v कितना आ जाएगा मेरे पास, P naught upon two M T, two ऊपर चल जाएगा ना, two P naught upon M T, ये आ गया। अब v को मैं क्या लिख सकता हूँ, D S by D T, तो two P naught upon M और रूट टी को अलग कर दो, तो डी एस ये इधर डिफ्रेंसिएशन कर दो, integration two P naught upon M, ये तो पूरा कांस्टेंट है, टी की power half dot D T, D T को इधर मल्टीप्लाई करके अब टी की पावर हाफ का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा two P naught upon M, T की पावर हाफ का इंटीग्रेशन हो जाएगा three by two upon three by two. इसका अंदर distance is directly proportional to T की पावर थ्री बाई टू, मेरा ऑप्शन हो जाएगा थर्ड ऑप्शन 55 का, तो 55 का यहाँ हो गया थर्ड ऑप्शन। ओके बच्चों, फिर उसके बाद 56 पे आते हैं। 56 में आपको यहाँ बोला है force F acting on this particle X के साथ फोर्स का वेरिएशन बोला है, 0 से 6 तक आपको कार्य बताना है, तो 0 से 6 तक कार्य बताना है, वर्क बताना है, तो वापस एरिया निकाल लो टोटल। ये तो है रेक्टेंगल, तो रेक्टेंगल का एरिया हो जाएगा तीन इंटू तीन, ये है ट्राइंगल, इसका हो जाएगा हाफ इंटू तीन इंटू तीन, तो ये हो जाएगा नौ प्लस साढ़े चार, साढ़े तेरह जूल का वर्क हो जाएगा। सेकेंड ऑप्शन इज करेक्ट, तो सेकेंड ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा 56 में।
57, 57 में आपको बोला है एक एल लेंथ की स्ट्रिंग है जिससे एम मास आपने बांधा, स्ट्रिंग जो है वो 2 पाई रिवोल्यूशन पर सेकंड बना रहा है, 2 by pi revolution per second. देखो यहाँ पे आपको रिवोल्यूशन पर सेकंड दिया हुआ है ना, मतलब कि फ्रीक्वेंसी, एंगुलर स्पीड दी गई है, तो यहाँ पर फ्रीक्वेंसी इन्होंने दी 2 बटा पाई, रिवोल्यूशन को लिखो 2 पाई रेडियन पर सेकंड। भाई एक रिवोल्यूशन का मतलब इतना होता है ना, तो ओमेगा आ गया अपने पास, ओमेगा कितना आ रहा है 4। टेंशन बताना है इस केस में ना। देखो इस केस में ये जो टी कॉस थीटा है वो तो बैलेंस करेगा एम जी को, टी साइन थीटा क्या प्रोवाइड करेगा, सेंट्रीपिटल फोर्स। तो यहां मेरे पास इक्वेशन बन जाएगी टी साइन थीटा प्रोवाइड करेगा एम ओमेगा स्क्वायर आर। इस ट्राइंगल को देख के मैं साइन थीटा क्या लिख सकता हूं, देखो ये डिस्टेंस are की इक्वल है ना, तो साइन थीटा हो जाएगा आर बटा एल, एम ओमेगा कितना है मेरे पास 4 का स्क्वायर are से आर उड़ गया, तो टी कितना हो जाएगा 16 एम एल। तो 16 एम एल मेरा आंसर आ जाएगा इस केस में। 57 का फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है। ओके बच्चों, फिर उसका आता है 58। 58 में आपको बोला है कि body moving in horizontal circular path A, condition for no skidding is. अब सर्कुलर पाथ में इसमें म्यू फ्रिक्शन कोएफिशिएंट है, तो इसमें जो भी रिक्वायर्ड फ्रिक्शनल फोर्स है, मतलब सेंट्रीपिटल फोर्स किससे मिलता है बेटा, फ्रिक्शन से मिलता है, तो फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू से कम होना चाहिए बस जो भी रिक्वायर्ड सेंट्रीपिटल फोर्स है। तो एफ सी रिक्वायर्ड जो है वो एफ एस मैक्सिमम से कम होना चाहिए। एफ एस मैक्सिमम, अब यहाँ पर हॉरिजॉन्टल सर्कुलर पाथ दिया हुआ है, बैंकिंग तो नहीं दी है ना, इसका मतलब इस केस में ऐसे ये गाड़ी चल रही है तो फ्रिक्शन इधर आ जाएगा, एम जी इधर आ जाएगा, नॉर्मल इधर आ जाएगा, है ना। तो इस केस में M V square by R less than equals to mu M G, तो M V square by less than equals to mu M G, first option यहाँ करेक्ट हो गया। ओके बच्चों, तो ये अपना ऑप्शन हो गया फर्स्ट। फिर इसके बाद आएगा अपने पास फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन। फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन में बोल रहा है कि आर त्रिज्या की एक आर रेडियस का सर्किल है, उसमें we speed से कार मूव कर रही है और इसकी स्पीड बढ़ने की रेट है ए मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन आपको दिया हुआ है ए, ठीक है। देन रिजल्टेंट एक्सेलरेशन, अब यहाँ पर इस इंस्टेंट पे एसी क्या हो जाएगा, एसी तो हो जाएगा वी स्क्वायर बाई आर, तो नेट एक्सेलरेशन आपसे पूछा है, ये हो जाएगा A C square plus A T square We square upon are का भी स्क्वायर कर दो और ए टी मतलब ए का स्क्वायर कर दो। कितना हो गया बेटा, वी की power four by R square plus A square. तो v की power four upon R square plus A square कौन सा ऑप्शन हो गया मेरा, थर्ड ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो रहा है। तो मेरा 59 का second option correct. Last question आता है आपका 60 क्वेश्चन। 60 क्वेश्चन में particle does uniform circular motion in a horizontal plane, radius of circle is this, centripetal force acting on particle is 10 newton. तो काइनेटिक एनर्जी कितना है, सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला होता है एम वी स्क्वायर बटा आर, ये दिया हुआ है 10 न्यूटन। आर कितना दिया इन्होंने, आर दिया हुआ है 20 सेंटीमीटर को मीटर में लिखोगे तो 0.2 मीटर, तो एम वी स्क्वायर की वैल्यू जाएगी 0.2 इंटू टेन टू। तो काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, half M V square, half और एम वी स्क्वायर को 2 डालो आ जाएगा 1 जूल, अपना फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आ रहा है इसका। ओके बच्चों, तो यहाँ तक अपने जो थे ये सारे क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। उम्मीद करता हूँ आपका ये टेस्ट काफी अच्छे से आपने दिया होगा और जो डाउट थे वो आपके यहाँ क्लियर हुए होंगे। तो अब यहाँ पर आपका जो बाकी सारे टेस्ट आने वाले हैं उनकी तैयारी इसी लेवल से आप करते रहें। All the best.